हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? मैं मिसेस अनु रॉय आप सभी बच्चों का Competition Community में स्वागत करती हूँ। CGPSC मुख्य परीक्षा के सबसे पहले प्रश्न पत्र जिसका नाम है भाषा, इस भाषा के अंतर्गत तीन प्रकार के पक्ष वर्तमान समय में पूछे जाते हैं। यदि हम इसके स्कोर की बात करें तो सबसे ज़्यादा स्कोरिंग होती है आपकी भाषा। इस भाषा प्रश्न पत्र के अंतर्गत वर्तमान समय में जो तीन पक्ष पूछे जाते हैं उनमें से यदि हम बात करें स्कोरिंग की तो सबसे ज़्यादा यहाँ पर आपको स्कोर करके देती है हमारी हिंदी भाषा। साथ ही आपकी जिस व्यक्ति या इस विद्यार्थी को दूसरी भाषा का ज्ञान है वो है आपकी छत्तीसगढ़ी भाषा। देखा जाए तो हिंदी भाषा जो है वह भाग एक के अंतर्गत आती है, ठीक है, और जो छत्तीसगढ़ी भाषा है वह भाग तीन के अंतर्गत जो है वो आती है। दूसरी बात कि अंग्रेजी भाषा जो है वह आपके 50 अंक की भाग दो के अंतर्गत आपसे पूछी जाती है, ठीक है। तो पहले के समय में यहाँ केवल चार प्रकार की भाषा पूछी जाती थी। हिंदी भाग एक में थी, भाग दो में संस्कृत थी, भाग तीन में आपकी अंग्रेजी थी और भाग चार में आपकी छत्तीसगढ़ी थी। लेकिन वर्तमान समय में जब संस्कृत को हटाया गया तो संस्कृत के पचास अंक जो हैं वो हिंदी भाषा में मेंशन कर दिए गए। और आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं कि यदि आपको CGPSC मुख्य परीक्षा में सबसे ज़्यादा स्कोर करना है तो भाषा पर आपका नियंत्रण होना ज़रूरी है, क्योंकि गणित की तरह यहाँ भाषा में अंक जो हैं आपको प्रदान किए जाते हैं। बिना किसी त्रुटि के अगर वर्तनी और व्याकरण की शुद्धता के साथ यदि उत्तर लेखन किया जा रहा है तो हिंदी एक ऐसी भाषा है जिसकी पक्ष मजबूत होने से छत्तीसगढ़ी भाषा में भी आपकी कमांड बनती है। और हिंदी और छत्तीसगढ़ी जो डेढ़ सौ नंबर के प्रश्न पत्र होते हैं उसमें आप बहुत ज़्यादा स्कोर कर सकते हैं। 2012 से लेकर 2017 तक 50 नंबर के प्रश्नों में व्याकरण और साहित्य की यदि बात की जाए तो व्याकरण का पक्ष जो है वो साहित्य से कम पूछा जाता था, साहित्य का अंक ज़्यादा पूछा जाता था। लेकिन वर्तमान समय में व्याकरण के पक्षों से ज़्यादातर प्रश्न पूछे जाते हैं और साहित्य खंड जो है वो अपना स्थान यथावत बनाकर रखता है। अंक की बढ़ोतरी हो जाने की वजह से व्याकरणिक और साहित्यिक पक्ष में बराबर का हिस्सा उन्नीस बीस के फ़र्क से देखने को मिलता है। यदि आपको मुख्य परीक्षा में कहीं सबसे ज़्यादा अंक है तो अब प्रश्न पत्र को यदि उठाकर देखा जाए तो प्रश्नों का दायरा, प्रश्न को पूछे जाने के तरीकों में विशेष प्रकार के परिवर्तन देखने को मिलते हैं। यह हिंदी भाषा सबसे ज़्यादा अंक आपको प्रदान करता है, लेकिन इसकी तैयारी के लिए मन स्थिति का मजबूत होना ज़रूरी है। वह बच्चा जो CGPSC प्रारंभिक परीक्षा में हिंदी के प्रश्न पत्र को ध्यान देता ही नहीं है या हिंदी और छत्तीसगढ़ी भाषा पर अपना ध्यान बिल्कुल नहीं लगाता है, उसे उसका खामियाजा मुख्य परीक्षा में भुगतना पड़ता है। क्योंकि जितनी ज़्यादा तैयारी प्री में व्याकरणिक पक्षों की कर ली जाती है तो साहित्य खंड के लिए बस हमें मुख्य परीक्षा में तैयारी में ध्यान देना होता है। यानी कि आधी तैयारी आपकी प्रारंभिक परीक्षा में ही हो जाती है, उसके बाद की आधी तैयारी मुख्य परीक्षा के लिए बचते हैं। लेकिन यदि आपने CGPSC प्रारंभिक परीक्षा में भाषा का चयन नहीं किया है अपनी तैयारी में, तो उसका खामियाजा मुख्य परीक्षा में भुगतना पड़ता है। और ध्यान से समझने वाली बात है बेटा कि सबसे ज़्यादा स्कोर करने के लिए भाषा का प्रश्न पत्र है। क्यों? यदि भाषा मजबूत है, भाषा की लेखन शैली, भाषिक शब्दों का प्रयोग यदि आपको उत्कृष्ट तरीके से मालूम है तो भाषा पर ही आधारित होती है हमारे निबंध के प्रश्न पत्र। और निबंध के प्रश्न पत्र और भाषा के प्रश्न पत्र यानी कि पहले दिन का प्रश्न पत्र यदि आपके द्वारा बहुत अच्छे से तर, तैयार कर लिया जाता है और अच्छे से आपके द्वारा उसके उत्तरों का हल लिख दिया जाता है तो इससे आपकी मन स्थिति और बहुत अच्छे रूप में बढ़ जाती है और आपका जो मन स्थिति है, आपकी जो तैयारी है मुख्य परीक्षा के प्रथम प्रश्न मुख्य परीक्षा के प्रथम प्रश्न पत्र में भाषा में और निबंध में यदि आपने बहुत अच्छा अपना प्रदर्शन प्रस्तुत किया है तो अन्य पत्रों के लिए आपकी सकारात्मक प्रभाव में बढ़ोतरी होती है। आपके आज के पेपर को यदि ध्यान से देखा जाए तो वर्तमान समय में प्रश्न का दायरा जो है भाषा की स्थिति को बहुत ऊंचाई तक लाकर पहुंचाने का प्रयास कर रहा है। और इसी CGPSC मुख्य परीक्षा में किस हद तक पाठ्यक्रम में नए परिवर्तन किए गए, किस किस तरह के प्रश्न पूछे गए, इसको कैसे लिखना है, इसकी चर्चा हम करेंगे। तो किस प्रकार के कौन से वर्ष में प्रश्न इस टॉपिक से किस तरह आते थे और इसको लेकर हमें कैसे चलना है, इसकी चर्चा हम अब थोड़े समय के बाद में यहाँ से शुरू करेंगे। तो सबसे पहले शुरू करेंगे हम यहाँ पर पाठ्यक्रम के माध्यम से और थोड़ा सा इसे समझाने का और प्रयास करेंगे कि कितने पक्ष होते हैं और किस पक्ष की तैयारी कैसी होगी और किस प्रकार यहाँ होगा। तो मैं बार बार कहती हूँ कि CGPSC मुख्य परीक्षा में सबसे ज़्यादा अंक निर्धारण है जो भाषा के प्रश्न पत्र में होता है। और बार बार कहती हूँ CGPSC प्रारंभिक परीक्षा के समय से ही यदि आप भाषा पर अपना एकाधिकार बनाकर चलते हैं तो मुख्य परीक्षा के समय में उसी भाषा में सबसे ज़्यादा अंक आपको प्रदान किए जाते हैं।
ध्यान से इस बात को अपने दिलो दिमाग पर बिठा कर रख लीजिए, यदि मुझे मुख्य परीक्षा को उत्तीर्ण करना है तो भाषा पर मुझे अधिकार रखना होगा। प्रतिदिन भाषा से संबंधित कार्य जो है वो आपके होंगे, जिसमें भाषा से संबंधित प्रयोग में आपको पुस्तकों का वाचन करना होगा और उसके लेखन, यानी कि आपको पढ़ना भी है, लिखना भी है, शुद्ध प्रयोग करना सीखना भी है। हर एक गणित के पक्ष को जिस तरह लेकर चलते हैं, भाषा को भी लेकर चलना है, क्योंकि भाषा को यदि हल्के में लिया गया और ये सोचा गया कि परीक्षा के जो अंतिम समय आएगा उस समय मैं एक महीने भाषा के लिए रखूँगा जिससे मेरी तैयारी हो जाएगी, तो ऐसा करने से आप अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारते हैं, क्योंकि गणित की तरह हिंदी भाषा और छत्तीसगढ़ी भाषा को प्रतिदिन एक घंटा देना अति अनिवार्य है। और इस रूप को अगर आप अपने जीवन में फॉलो करते हैं तो मुख्य परीक्षा का पहला प्रश्न पत्र हिंदी और छत्तीसगढ़ी भाषा अंग्रेजी के साथ में सबसे ज़्यादा अंक निर्धारण करके आपको देता है। तो इसमें किसी भी प्रकार की कोताही बरतने की आवश्यकता आपको नहीं है, बशर्ते प्री के समय से ही मेंस के लिए आप व्याकरण पक्षों को मजबूत बनाते हुए आगे बढ़ेंगे। और किस तरह के प्रश्न आते हैं, क्या-क्या टॉपिक है, सिलेबस में क्या है, इन सब की चर्चा अब हम यहाँ से करते हैं। तो सबसे पहले हम चलते हैं हिंदी भाषा के पाठ्यक्रम को जानने के लिए कि वर्तमान समय में 100 अंक की जो हिंदी भाषा है, जो सबसे ज़्यादा स्कोरिंग है, उसका महत्व आखिर क्यों है, किस किस पक्ष से कितने कितने अंक के प्रश्न आपको पूछे जाते हैं। सबसे पहली बात आपको मैं एक चीज़ क्लियर कर दूं कि भाषा के अंतर्गत दो पक्ष है। एक पक्ष होता है भाषा के अंतर्गत आपका व्याकरण का, एक पक्ष होता है व्याकरण का खंड होता है और दूसरा खंड होता है आपका साहित्य का। तो जब आप cgpsc प्रारंभिक परीक्षा देते हैं तो खास ख्याल रखेंगे कि cgpsc प्रारंभिक परीक्षा में यह जो व्याकरण पक्ष है ये सबसे महत्वपूर्ण होता है। cgpsc pre की परीक्षा में व्याकरण का पक्ष यदि आपने मजबूत कर लिया है तो मान कर चलिए कि इतनी की तैयारी आपकी केवल प्री के परीक्षा में हो जाती है। सिर्फ आपको साहित्य खंड पर ज़्यादा जोर देने की आवश्यकता मुख्य परीक्षा के लिए होती है। लेकिन जिस बच्चे ने cgpsc की प्रारंभिक परीक्षा में इस व्याकरण की ओर ध्यान नहीं दिया है तो उसे जब अपनी मुख्य परीक्षा देनी होती है तो साहित्य के साथ साथ व्याकरण को भी नए सिरे से शुरू करना होता है। पहले जब पाठ्यक्रम में परिवर्तन नहीं किए गए थे तो इस व्याकरण खंड से कुछ ही व्याकरण थे जिससे संबंधित प्रश्न पूछे जाते थे, परंतु पाठ्यक्रम में परिवर्तन कर दिए जाने के बाद आज के समय में व्याकरण और साहित्य का बराबर का वेटेज जो है माना जाता है। अगर हम अंक निर्णय की बात करें तो हम कह सकते हैं यहाँ पर कभी-कभी ये देखा जाता है कि 50% के अंक जो हैं वो व्याकरण के होते हैं, तो 50% अंक जो हैं वो आपके साहित्य के होते हैं। कभी हम ये पाते हैं कि 60% जो है वो व्याकरण हो जाता है और 40% है जो आपका साहित्य खंड होता है। इस वर्ष का 2000 अगर हम देखते हैं 21 का, अगर 2021 के प्रश्न पत्र की बात की जाएगी तो यहाँ पर कम से कम 60 नंबर तक के प्रश्न के अंक जो हैं वो आपके केवल व्याकरण पक्ष के थे और 40% अंक जो थे वो आपके साहित्य खंड के थे। इसलिए सबसे ज़्यादा हमें किस पक्ष पर विशेष ध्यान देने की ज़रूरत है और किस पक्ष में सबसे ज़्यादा अंक जो हैं प्राप्त होते हैं, इन्हीं की चर्चा आज हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। हमेशा से एक बात हर लेक्चर वीडियो में मेरे द्वारा सभी बच्चों से कहा गया है, ध्यान से समझने की बात है कि हिंदी भाषा के प्रश्न पत्र की यदि बात की जाए, छत्तीसगढ़ी भाषा के प्रश्न पत्र की बात की जाए, तो जिस तरह आपको गणित में अंक दिए जाते हैं वैसे ही आपके CGPSC pre हो या मेंस हो, उसमें सबसे ज़्यादा स्कोर करके आपको लैंग्वेज का पेपर ही देता है। अपनी मन स्थिति को मजबूत बनाकर आपको भाषा के प्रश्न पत्र को हल करना अति आवश्यक है, क्योंकि गणित की तरह जब यहाँ पर अंक दिए जाते हैं तो बगैर किसी कटौती के यदि आपने उत्तर बहुत ही अच्छे तरीके से लिखा है, जिस तरह के उत्तर की आपसे अपेक्षा की जा रही है और अगर आपके द्वारा वैसे ही सटीक जवाब दिए गए हैं तो अंक जो है पूर्णतः आपको प्रदान किए जाएंगे। इसलिए सबसे पहले देखते हैं कि इस CGPSC जो मुख्य परीक्षा है उस मुख्य परीक्षा के अंतर्गत पाठ्यक्रम के अंतर्गत कौन-कौन से टॉपिक हैं जिससे संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं और उन्हीं का विश्लेषण अब हम यहाँ पर आगे से करेंगे। तो समझने वाली बात है कि हिंदी के प्रश्न पत्र में जो भाग एक है जिसके अंतर्गत सामान्य हिंदी में से किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं, तो सबसे पहला टॉपिक आता है आपका भाषा बोध का। यह भाषा बोध जिसने सन 2012 से लेकर 2017 तक सबसे पहले प्रश्न के माध्यम से अपना स्थान बनाकर रखा था। यह भाषा बोध जिससे संबंधित भाषा के पूर्ण विवरण की भाषा में संपर्क भाषा, राजभाषा, राष्ट्रभाषा ऐसे तथ्यों को हमेशा दो अंक के प्रश्न के माध्यम से ज़रूर पूछा जाता रहा है। इसके बाद यदि हम संक्षिप्त लेखन की बात की जाए तो यह संक्षिप्त लेखन जो छः नंबर के अंक लेकर आपके सामने हमेशा से विद्यमान रहा है और आज भी संक्षिप्त लेखन में छः नंबर का प्रश्न से आपको पूछा जाता है, जिसमें आपके पाँच अंक जो होते हैं संक्षेपण में होता है और एक अंक जो है वो आपके उसके शीर्षक में देखने को मिलता है। जब हम पर्यायवाची की बात करें या विलोम शब्द की बात करें तो पर्यायवाची 2012 से लेकर आपके सत्रह तक केवल दो अंक का पर्यायवाची पूछा जाता था। पाठ्यक्रम में परिवर्तन हो जाने के बाद इस पर्यायवाची की संख्या में वृद्धि की गई और साथ ही इस पर्यायवाची से आपको जो है अब उसके अंक में बढ़ोतरी करके प्रश्न पूछे जाते हैं। विलोम शब्द हो गया, समुच्चारित शब्द हो गया, शब्द के अर्थ भेद, शब्द का अर्थ भेद यानी कि समुच्चारित शब्द का अर्थ भेद आपको पूछता है। वन वर्ड सब्सटीट्यूट यानी कि वाक्यांशों के लिए एक सार्थक शब्द से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। संधि और संधि विच्छेद, पहले के समय में केवल यहाँ से एक ही प्रकार के प्रश्न पूछे जाते थे कि निम्न शब्दों शब्दों का संधि विच्छेद कीजिए और संधि का नाम लिखिए, पर अब इससे दो प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। एक तो पहली पद्धति के अनुसार कि निम्नलिखित शब्दों का संधि विच्छेद कर संधि का नाम लिखिए, और दूसरा प्रश्न इसी से पूछा जाता है निम्न शब्दों की संधि कीजिए और संधि की पहचान कीजिए। इसी संधि के बाद में यदि हम समासिक पद रचना की बात करें तो इससे समास विग्रह भी पूछा जाता है और समासिक पद रचना के जो उसके जो पहचान है उसको भी परिचय पूछा जाता है। तत्सम तद्भव, इससे प्रश्न निम्न तत्सम का तद्भव रूप लिखिए, निम्न तद्भव का तत्सम रूप लिखिए, ऐसे प्रश्न हमेशा दो से चार अंक के आपसे पूछे जाते हैं। शब्द शुद्धि ये आपकी वर्तनी शुद्धिकरण के अंतर्गत आता है। ये वर्तनी शुद्धिकरण जो वर्णमाला से संबंधित है तो 2012 से लेकर 2017 तक केवल निम्न के वर्तनी शुद्ध करके लिखिए कहा जाता था, लेकिन इसी शब्द शुद्धि के अंतर्गत अब वर्णमाला जैसे हिस्से को वर्तनी के माध्यम से प्रस्तुत किया है, जिसके अंतर्गत आपको व्याकरण में वर्ण से संबंधित स्वर व्यंजन की परिभाषा, उत्क्षिप्त वर्ण बताइए, सघोष ध्वनि पहचानिए, अंतःस्थ व्यंजन के नाम लिखिए, ऊष्म वर्ण क्या होते हैं, ऐसे डेफिनेशंस भी आपके वर्णमाला से अब वर्तमान समय में नवीन पाठ्यक्रम के अनुसार पूछा जा रहा है। वाक्य की बात की जाए तो वाक्य से हमेशा आपको निम्न वाक्यों को शुद्ध करके लिखिए वाला पक्ष हमेशा से चार से पाँच अंक का आपको पूछा जाता रहा है। उपसर्ग प्रत्यय से पहले जब पाठ्यक्रम में परिवर्तन नहीं थे तो केवल पूछा जाता था निम्न उपसर्ग के प्रयोग से शब्द निर्माण कीजिए, निम्न प्रत्यय के प्रयोग से शब्द निर्माण कीजिए। अब इसकी परिभाषा भी प्रश्न पत्र के अंतर्गत अपना स्थान जो है वो बना चुकी है। मुहावरे और लोकोक्तियों से अगर देखा जाए तो मुहावरे और लोकोक्तियों से तीन से चार अंक के प्रश्न हमेशा पूछे जाते रहे हैं, जिसमें कभी यह कहा जाता है निम्न मुहावरे का वाक्य में प्रयोग कीजिए, निम्न मुहावरे का अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए। लेकिन कुछ वर्ष के प्रश्न को देखेंगे तो जिस तरह CGPSC pre में प्रश्न पूछे जाते हैं ना, वैसे ही वाक्य प्रयोग कर दिया जाता है और उसके बाद पूछता है कि इस मुहाव अर्थ को बताने वाले उचित मुहावरे का या लोकोक्ति का चयन कीजिए। इस तरह मुहावरा और लोकोक्ति से प्रश्न पूछा जाता है। इसके बाद अगर देखा जाए तो ये हुआ इतना आपका व्याकरणिक पक्ष, जिसमें से भाषा बोध, संक्षेपण, पर्यायवाची, विलोम, समुच्चारित, वाक्यांश का एक शब्द, संधि समास, उपसर्ग प्रत्यय, तत्सम तद्भव, वाक्य शुद्धि, शब्द शुद्धि, ये आपकी जो है वो पूरी तरह से व्याकरणिक पक्ष है। और इस व्याकरणिक पक्ष से वर्तमान समय के प्रश्न पत्र में बावन से अंठावन अंक के, कभी-कभी आपके उनसठ अंक के, कभी साठ अंक के, यानी कि पचपन से साठ अंक के प्रश्न अब इस व्याकरणिक पक्ष से पूछा जा रहा है, जिसमें अब उसने न केवल व्याकरणिक तथ्यों को ध्यान दिया है बल्कि व्याकरण के उस अंतर्गत जितने भी नियम हैं उनसे संबंधित परिभाषाओं को भी स्थान देना शुरू किया है। सामासिक पद रचना में भी अव्ययी भाव समास से आप क्या समझते हैं, इसी प्रकार तत्पुरुष समास से आप क्या समझते हैं, ऐसे प्रश्न भी अब स्थान बना चुके हैं। अब इस पक्ष को यदि देखकर छोड़ दिया जाए तो इसी का दूसरा पक्ष आता है आपका साहित्य खंड। साहित्य खंड के अंतर्गत हम यहाँ पाते हैं पत्र लेखन को। पत्र लेखन की बात की जाए तो इसे पत्राचार कहा जाता है। जब केवल पत्र लेखन कहा था तो एक समय था कि पत्र लेखन के समय में विशेष तौर पर चीज़ों को मेंशन नहीं किया गया था, लेकिन नवीन पाठ्यक्रम के अनुसार देखा जाए तो पहले के पाठ्यक्रम के अनुसार केवल शासकीय, अर्धशासकीय पत्र पूछे जाते थे, कार्यालय पत्र पूछे जाते थे, सामाजिक पत्र पूछे जाते थे, परंतु वर्तमान में जब पाठ्यक्रम में परिवर्तन किया गया तो इसके अंतर्गत कुछ विशेष पत्र को शामिल किया गया, जैसे प्रारूप लेखन क्या होता है, ठीक है, विज्ञापन क्या होते हैं, प्रपत्र क्या होते हैं, परिपत्र किसे कहा जाता है, पृष्ठांकन क्या होते हैं, अधिसूचना क्या होती है, टिप्पणी लेखन किसे कहा जाता है। साथ ही शासकीय पत्र और अर्धशासकीय पत्र किसे क्या समझते हैं और प्रतिवेदन क्या होता है। इतने प्रकार के पत्र लेखन हैं जो वर्तमान समय में आपके पत्र लेखन में स्थान रखते हैं। पहले के समय में यदि देखा जाए तो 2012 से लेकर 2017 तक की बात की जाए तो यहाँ पर केवल छः अंक के पत्र आपसे पूछे जाते थे। इसमें कभी कहता था कि शासकीय पत्र से आप क्या समझते हैं, शासकीय पत्र का एक प्रारूप तैयार कीजिए। परंतु जब 2018 के प्रश्न पत्र को उठा के देखते हैं तो सीधे से सीधा यह प्रश्न पत्र जो है 16 अंक की बढ़ोतरी जो है वो प्राप्त करता है, यानी कि सीधे 6 अंक से 16 अंक तक इसको जो है वो बढ़ा दिया गया। क्यों? क्योंकि जो 50 नंबर की संस्कृत थी उस 50 नंबर को यहाँ मेंशन करना था, तो व्याकरणिक पक्षों में भी अंक की बढ़ोतरी की गई। जो पर्यायवाची दो अंक के हुआ करते थे उसे तीन अंक का, कभी चार अंक का। जो विलोम शब्द आपके दो अंक के हुआ करते थे वो भी तीन से चार अंक के हो गए। साथ ही देखा जाए तो वाक्य शुद्धि और आपके जो वाक्यांशों के एक शब्द है उसकी भी संख्या जो है अंक के माध्यम से बढ़ा दी गई।
तो जब इससे संबंधित प्रश्न पूछे जाने लगे, जिसमें आपके पत्राचार से संबंधित प्रश्नों की बात करें, यहाँ दो प्रकार के प्रश्न जो है वो हो गए। एक तो आपको सिर्फ अंतर पूछता है या फिर कहता है कि उसको परिभाषित कीजिए या इसकी रचना शैली लिखिए, और एक आवेदन प्रस्तुत करने के लिए कहता है कि अधिसूचना से आप क्या समझते हैं, कह सकता है कार्यालय आदेश से आपका क्या अभिप्राय है। और उसी का दूसरा पक्ष होता है एक सामान्य सा पत्र जारी कीजिए जिसमें नकल करते हुए विद्यार्थियों से संबंधित बातों का उल्लेख हो। इस तरह आपको सब्जेक्ट दे दिए जाते हैं और इस आधार पर देखा जाए तो जो छः नंबर का आपका पत्राचार हुआ करता था, वर्तमान समय में चौदह से सोलह नंबर के केवल पत्राचार यानी कि आपके पत्र लेखन से प्रश्न जो है वो पूछे जाते हैं। तो इसको कैसे लिखना है, कैसे अंक प्राप्त होंगे, क्योंकि वहाँ पर उसकी रूपरेखा क्या होगी, प्रारूप क्या होगा, इन सब की हम थोड़ी देर बाद चर्चा यहाँ पर करेंगे। अब इसके बाद यदि देखा जाए तो अगला पक्ष आता है आपका हिंदी साहित्य की बात। हिंदी साहित्य के इतिहास, उसके काल विभाजन और उसका नामकरण कहते हैं। इससे हमेशा दो से तीन अंक के प्रश्न जो है वो पूछे जाते रहे हैं। Modern vernacular literature of northern Hindustan के ग्रंथ के रचयिता कौन है, या हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास किसने लिखा है, या आदिकाल को बीज बपन काल के नाम से किसने पुकारा है, ऐसे प्रश्न आपके पूछे जाते रहे हैं दो हज़ार सत्रह तक। लेकिन 2018 के बाद यदि इस प्रश्न की बात की जाए तो आदिकाल की दो विशेषताएं लिखिए, रीतिकालीन कवियों के दो नाम लिखिए या फिर भारतेंदु युगीन कवियों के नाम लिखिए। ऐसे प्रश्न आपकी निर्गुण भक्ति शाखा की दो धाराओं के प्रवाह बताइए। ऐसे प्रश्न अब हिंदी साहित्य का इतिहास, उसका काल विभाजन और उसके नामकरण से पूछा जाता है। इसके बाद देखा जाए तो एक ऐसा पक्ष है जो छत्तीसगढ़ी और हिंदी दोनों में अपना स्थान बनाता है और वो है छत्तीसगढ़ साहित्य के रचना करने वाले रचनाकार और उनकी साहित्यिक रचनाओं के नाम। तो छत्तीसगढ़ के साहित्य और उनकी रचना यदि कहा जाए तो यह हिंदी भाषा में पहले पाँच अंक का जरूर पूछा जाता था। छत्तीसगढ़ी साहित्यकार की बात पाँच अंक की, चार अंक की पूछी जाती थी, लेकिन कुछ समय से इसमें अंक में बढ़ोतरी करके छः अंक हो गए। लेकिन वर्तमान समय में अगर हम पिछले प्रश्न पत्र की बात करें तो इसमें केवल तीन अंक के प्रश्न जो है वो पूछे गए थे। इसके बाद देखा जाए तो पाठ्यक्रम में केवल इतनी ही चीज़ें थी जो आपके पुराने प्रश्न पत्र के माध्यम से पूछे जाते थे। जब पाठ्यक्रम में परिवर्तन किया गया तो यहाँ पर जो चीज़ें मेंशन नहीं की गई है, जैसे कि इससे संबंधित प्रश्न भी पिछले 2021 में आपसे पूछा गया था कि ज्ञापन से आप क्या समझते हैं। हालाँकि यहाँ पर ज्ञापन नहीं दिया है, लेकिन ध्यान रखेंगे बेटा कि विज्ञापन कह रहा है, इसी विज्ञापन के अंतर्गत हमारी निविदा भी आती है और इसी के अंतर्गत हमारे ज्ञापन भी आते हैं। इस वजह से देखा जाए तो चूँकि शासकीय पत्र के जो स्वरूप हैं चौंतीस से पैंतीस प्रकार के शासकीय पत्र हैं जिसके प्रयोग किए जाते हैं। तो अगर ये मेंशन करता है शासकीय और अर्धशासकीय पत्र तो ध्यान रखिएगा कि केवल इतना ही कह देने मात्र से हमारी जो तैयारी है केवल इतने में ही बंद कर नहीं रहेगी, हमें इससे ज़्यादा की तैयारी जो है वो रखनी होगी। ठीक है, प्रपत्र कहता है, परिपत्र कहता है, पृष्ठांकन कहता है, तो हर किसी की प्रैक्टिस करनी आपकी ज़रूरी है। इन सब के बाद यदि देखा जाए तो नवीन पाठ्यक्रम में एक खंड जोड़ा गया जो था आपका अनसीन पैसेज, जिसे कहा जाता है अपठित गद्यांश। अब ये अपठित गद्यांश संस्कृत को फॉलो कर रहा है। कैसे? संस्कृत की भाषा में सबसे पहला क्वेश्चन होता था आपका अनसीन पैसेज का। अनसीन पैसेज यानी कि एक गद्य खंड का अनुच्छेद दिया जाता है और उससे संबंधित तीन से पाँच, कभी-कभी चार क्वेश्चन जो है वो दिए जाते हैं और कोशिश करनी होती है कि उस क्वेश्चन का आंसर जो है वो आपके उसी पैसेज के अंदर से आपको ढूंढ कर लिखना होता है। ज़रूरी नहीं है कि एक लाइन में अगर वाग-, उत्तर देना है तो हम वहाँ की लाइन को उतार कर यहाँ प्रश्न में जवाब दे दें। तो अपठित गद्यांश भी अपने आप में महत्वपूर्ण टॉपिक है। बच्चों को ये लगता है कि अनसीन पैसेज से कैसे क्वेश्चन दे सकता है, तो ध्यान से समझने वाली बात है, उस पैसेज के अंतर्गत साहित्यकारों के द्वारा कभी ऐसे व्याकरणिक तत्वों के प्रयोग होते हैं, ऐसे शब्दों के प्रयोग होते हैं जो कहीं ना कहीं इस व्याकरण पक्ष में आपकी मजबूती जो अगर होती है वही वहाँ पर आपको निभाना होता है। देखने वाली बात ये हो जाती है कि जब आपको हर एक प्रकार के शब्द व्याकरण के नियम के अनुसार मालूम है तो यदि प्रश्न में उस गद्य खंड से पूछा जाएगा यहाँ प्रयुक्त इस प्रत्यय से निर्मित शब्द को लिखिए, या कह सकता है कि इस वाक्य में इस शब्द का तत्सम से तद्भव रूप परिवर्तन कीजिए, या कह सकता है यहाँ पर गद्य में किस प्रकार के उपसर्ग और किस प्रकार के प्रत्यय के प्रयोग किए गए हैं, तो आपको उसी अपठित गद्यांश में से ही वही पक्ष के आंसर आपको निकाल कर लिखने हैं। अगला इसका दूसरा पक्ष ये होता है कि उस मूलभूत जो अनुच्छेद हैं उसमें से वह प्रश्न तैयार करता है। उस प्रश्न के तैयारी करने के बाद में जब आप उसका आंसर लिखते हैं तो वहाँ की लाइन को हूबहू उतार दें। कभी ऐसी भी परिस्थिति वाले प्रश्न होते हैं, लेकिन कभी ऐसे होते हैं जहाँ अपने तार्किक कौशल को वहाँ पर हमें बतलाना होता है। तो अपने आप में महत्वपूर्ण एक नया टॉपिक ऐड किया है जो है अपठित गद्यांश। 2017 तक अपठित गद्यांश से बिल्कुल भी प्रश्न नहीं आते थे क्योंकि पाठ्यक्रम में ये नहीं था। जैसे ही पाठ्यक्रम में इसे रखा गया तो इस अपठित गद्यांश से छः नंबर के प्रश्न आपको पूछे जाते हैं। कभी एक एक करके छः प्रश्न होते हैं, कभी दो दो करके तीन प्रश्न होते हैं और इस तरह आपसे संबंधित अपठित गद्यांश जो है वो जरूर पूछा जाता है। शब्द युग्म की बात करेंगे तो ये हमारे लिए युग्म शब्द होते हैं जिसके प्रश्न आपको cgpsc में कहते हैं, जैसे कि आपका अनुच्छेद परिच्छेद का अर्थ भेद स्पष्ट कीजिए, इसी प्रकार कह सकता है पूजा अर्चना का अर्थ भेद स्पष्ट कीजिए, तो कभी इसे वाक्य प्रयोग के द्वारा आयु और अवस्था का अर्थ भेद स्पष्ट कीजिए, ऐसा युग्म शब्द से प्रश्न जो है वो पूछे जाते हैं। और इसके बाद एक नया मेंशन किया है पत्रकारिता। पत्रकारिता को जर्नलिज्म कहते हैं। इस पत्रकारिता से संबंधित अगर बात की जाए तो पत्रकारिता से संबंधित जो आपके अंक हैं उसकी संख्या की यदि हम बात करते हैं तो पत्रकारिता से संबंधित कम से कम तीन से पाँच नंबर के प्रश्न आपको यहाँ पर पूछे जाते हैं। पत्रकारिता की अगर बात कर रहे हैं तो पत्रकारिता और पत्राचार दो अलग चीज़ें होती है। पत्रकारिता में समाचार पत्र पत्रिकाओं के संपादक, संपादन स्थान, प्रकाशन वर्ष और किस संपादक के द्वारा कौन सी पत्रिका का संपादन किया गया, इन सब से संबंधित प्रश्न आपको पत्रकारिता के अंतर्गत पूछे जाते हैं। ठीक है, इसके बाद दिया है हिंदी से अंग्रेजी और अंग्रेजी से हिंदी अनुवाद। इसमें एक अंग्रेजी का अनुच्छेद दिया जाता है जिसका हिंदी में अनुवाद करना होता है और अंग्रेजी का एक लाइन दिया जा अनुच्छेद से जब हिंदी में अनुवाद किया जाता है वैसे ही हिंदी का एक वाक्य दिया जाता है जिसको अंग्रेजी भाषा में अनुवाद करना होता है। और इस तरह यहाँ पर अंकों की बढ़ोतरी जो है वो हो गई है, यानी कि 2012 से लेकर 2017 तक हिंदी भाषा जो cgpsc मुख्य परीक्षा के प्रथम प्रश्न पत्र हुआ करते थे उसके अंतर्गत केवल 50 अंक के अंदर इन सारी चीज़ों को जो है मेंशन किया गया था। परंतु 2017 के परीक्षा प्रश्न पत्र के जो बदलाव हुए जिसमें से 2018 में नई चीज़ों को मेंशन किया तो इसे बहुत विवरण के तौर पर उन्होंने इसको प्रस्तुत किया है। भाषा बोध अपने आप में एक बहुत बड़ा टॉपिक है जो देखने में लगता तो छोटा सा है, परंतु इसके अंतर्गत भाषा के संपूर्ण विकास क्रम, भाषा के विभिन्न स्वरूप, भाषा का वर्गीकरण, यहाँ तक कि उसमें लिपियों को भी पढ़ा जाता है। और इसी आधार पर इससे संबंधित पूर्ण रूप से जब 2018 से कहा जाए तो प्रश्न के अंक में जो है वो बढ़ोतरी देखने को मिली है। अब यहाँ से देखते हैं कि इसी सिलेबस के अकॉर्डिंग किस तरह के प्रश्न जो हैं आपको कितने अंकों से कौन से प्रश्न जो है वो आपके पूछे गए हैं। तो एक चार्ट में मैं आपको बताने का प्रयास करूंगी कि 2012 में पर्यायवाची से कितने अंक का था, कितने समय तक उससे प्रश्न उतने अंक के पूछे गए, उसको लिखने का तरीका क्या है और उसकी तैयारी आपको कैसे करनी है। जैसे आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर विषय वस्तु दी हुई है, मतलब टॉपिक्स लिखे हुए हैं। इसके बाद सन के आधार पर इसे पूछे गए प्रश्नों का बोध किया गया है। आप देख पा रहे होंगे भाषा बोध जो महज 2012 से लेकर 2000 आपके 18 तक केवल दो अंक का प्रश्न पूछा करती थी। इससे किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते थे? इससे कहा जाता था प्रश्न एक के अंतर्गत मानक भाषा से आप क्या समझते हैं, राजभाषा और राष्ट्रभाषा में क्या अंतर होता है, या कह सकता था भाषा में लक्ष्य भाषा को परिभाषित कीजिए। यह केवल दो अंक का हुआ करता था, लेकिन पाठ्यक्रम में जैसे ही परिवर्तन हुआ तो 2019 में इसे चार नंबर के प्रश्न पूछे जाने लगे, 2020 में भी चार नंबर का, और वर्तमान यानी कि सन 2021 में जो cgpsc की मुख्य परीक्षा हुई उसमें 19 नंबर के प्रश्न आपके भाषा बोध से पूछे गए। इस भाषा बोध के अंतर्गत पूर्ण तौर पर यहाँ पर अब प्रश्नों में नया नया रूप देखने को मिला। इसके अंतर्गत अब वर्णमाला को स्थान दिया गया, जो भाषा में लिपि को परिभाषित कीजिए या पूछा जाने लगा सीधी सी बात में कि देशज और अनुकरणात्मक शब्द का अंतर स्पष्ट कीजिए, वर्ण संयोजन से आप क्या समझते हैं, स्वर और व्यंजन को परिभाषित कीजिए। यहाँ तक कि भाषा बोध के अंतर्गत अब व्याकरणिक पक्ष को रखा गया, जिसमें आपके क्रिया से संबंधित प्रेरणार्थक धातु और नाम धातु को उसने पूछा था। अव्यय किसे कहा जाता है, यानी कि जो cgpsc की प्रारंभिक परीक्षा में जो विकारी और अविकारी शब्द पढ़ा करते थे, जिससे संबंधित प्रश्न मुख्य परीक्षा में कभी पूछे नहीं गए थे, 2021 के प्रश्न पत्र में उससे संबंधित प्रश्नों को भी अब यहाँ पर स्थान दिया गया। तो समझने वाली बात है कि जो दो से चार अंक के प्रश्न थे, वर्तमान समय में इससे 19 नंबर के प्रश्न जो है आपको, आपको 19 अंक के प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं। संक्षेपण की बात की जाए, जिसे संक्षिप्त लेखन कहा जाता है, तो हमेशा से यह छः नंबर का पूछा गया है, लेकिन 2019 में केवल चार नंबर का था। बाकी देखा जाए तो यह सिर्फ छः नंबर के प्रश्न की अंक का स्थान जो है रखता है। पर्यायवाची शब्द, इस पर्यायवाची शब्द में हमेशा दो नंबर के प्रश्न हुआ करते थे। दो नंबर के प्रश्न के अंतर्गत अगर हम पर्यायवाची की बात करें तो पर्यायवाची में कभी आपको मेंशन करता है कि आकाश के दो पर्यायवाची शब्द लिखिए, या कहता है गगन के दो पर्यायवाची शब्द लिखिए। लेकिन अगर हम देखें 2019 में तो यहाँ पर चार पर्यायवाची प्रश्न के अंक में आपको बढ़ोतरी करके कहा गया था कि इस प्रश्न, इस शब्द के चार पर्यायवाची शब्द लिखिए। ध्यान से समझेंगे कि पर्यायवाची क्या है और उसकी तैयारी कैसे करनी। पर्याय का मतलब होता है विकल्प। पर्याय का मतलब होता है विकल्प, यानी एक ही अर्थ को संबोधित करने वाले शब्दों के विकल्प का संग्रह होती है हमारे पर्यायवाची शब्द। पर्यायवाची और समानार्थी में एक ही अंतर होता है कि यदि हमें समानार्थी लिखना है तो हम उस शब्द के समान अर्थ को बताने वाले केवल एक ही शब्द को लिखेंगे, तब तक वो हमारे लिए समानार्थी है।
लेकिन यदि हमारे द्वारा वहाँ पर केवल एक लिख दिया गया तो समानार्थी है, तो आपके पर्यायवाची के अंक जो है वो काट दिए जाएंगे। किसी भी परिस्थिति में पर्यायवाची दो लिखा जाना ज़रूरी है, लेकिन यदि वह मेंशन कर देता है कि तीन लिखिए या चार लिखिए, तो आपको निर्देशित प्रश्नों को ध्यान में रखते हुए उसकी संख्या के आधार पर पर्यायवाची शब्द जो है वो लिखने होंगे। इसको याद कैसे किया जाए, पर्यायवाची को याद कैसे किया जाए, तो प्रतिदिन पांच पर्यायवाची शब्द याद करना शुरू कीजिए, क्योंकि अब के समय में पर्यायवाची के प्रश्न को बिल्कुल अलग रूप में देने लगा है। 2021 में सलिल का पर्यायवाची पूछा था। अब तक हमारे दिमाग क्या कहता है कि जल के पर्यायवाची याद करना है, गणेश का पर्यायवाची याद करना है, क्योंकि पर्यायवाची में प्राकृतिक तत्व, वृक्ष, जीव जंतु, पशु पक्षी, देव परिवार, शरीर के अंग के परिवार, इस तरह के अलग अलग जो है वो पक्ष होते हैं। ठीक है, अब हमने हमेशा से ये ध्यान में रखा कि जल का पर्यायवाची याद करना है, गगन का पर्यायवाची याद करना है। अब यही आपको कंफ्यूजन क्रिएट करने के लिए 2021 में पूछ लिया गया था सलील के पर्यायवाची लिखिए। अब आपको वहाँ पर दिमाग लगाना होगा कि सलील क्या है। आपको मालूम होना चाहिए कि सलील जो है वो जल को कहा जाता है, इसलिए उसने जल के पर्यायवाची सीधे ना पूछकर घुमावदार तरीके से आपको पूछने का प्रयास किया है। संक्षिप्त लेखन की यदि बात की जाए, संक्षिप्त लेखन की यदि बात की जाए तो हम ध्यान रखेंगे कि संक्षिप्त लेखन के अंतर्गत एक अनुच्छेद का तृतीयांश हिस्सा लिखना होता है। जब आपको संक्षेपण करने कहा जाता है तो संक्षेपण के तरीकों के आधार पर हमें संक्षेपण जो है करना होता है। इसकी नितांत आवश्यकता कब होती है? जब आप इसकी प्रैक्टिस करते हैं। अगर बिना प्रैक्टिस के अगर आप संक्षेपण में अंक प्राप्ति करना चाहता हूँ सोचते हैं तो ऐसा संभव होता नहीं है। संक्षेपण के लिए प्रतिदिन किसी भी साहित्य की पुस्तक को लेकर, किसी भी समाचार के पुस्तक को लेकर, किसी भी पत्रकारिता से संबंधित तथ्यों को लेकर प्रतिदिन उसका एक तिहाई हिस्सा यानी कि 450 शब्द हैं। यदि संक्षेपण करने के लिए जिस अनुच्छेद को आप चूज कर रहे हैं यदि उसमें 450 शब्द है तो उसका एक तिहाई हिस्सा 150 शब्द ही होंगे। हाँ, एक दो शब्द बढ़ जाएंगे कि 150 से एक सौ बावन तिरपन हो जाएगा, लेकिन अंठावन साठ तक लेकर मत जाइएगा। दूसरी बात कि जब आप वहाँ पर छः नंबर की बात कर रहे हैं तो पाँच अंक होता है उसका संक्षेपण में और एक अंक होता है उसके शीर्षक में। यदि आपने शीर्षक लिखा है तो एक अंक निर्धारित है। दूसरी बात बेटा, गलती क्या करते हैं आप, शीर्षक में कभी-कभी आप दो शीर्षक को मेंशन कर देते हैं, यानी जब उसका टॉपिक लिखा जाता है तो केवल एक टॉपिक है जो वहाँ पर लिखा जाएगा। इस गद्यांश का शीर्षक ये या ये, ऐसा कभी भी मेंशन मत कीजिएगा। आई बात समझ में?
और कभी भी संक्षेपण में ना तो हम इंट्रोडक्शन यानी कि ना ही हम वहाँ पर भूमिका लिखेंगे, ना ही कंक्लूजन, ना हम वहाँ पर उपसंहार लिखेंगे। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, संक्षेपण में यदि अंक प्राप्त करना है तो मूल अनुच्छेद जो दिया गया है उसका एक तिहाई हिस्सा होगा, उसका एक शीर्षक होगा और कितने शब्द सीमा में आपने उस अनुच्छेद को लिखा है उसका भी मेंशन करना ज़रूरी है। तो जब आप संक्षेपण करेंगे तो क्या करेंगे, संक्षेपण करते समय मूल अनुच्छेद में कितने शब्द हैं वो लिखेंगे और आपके द्वारा जो संक्षेपण किया गया है उसके शब्द की सीमा लिखेंगे। तो छः अंक में से आपको पाँच अंक जो है वो बहुत ही व्यवस्थित तौर पर प्रदान होगा। भाषा बोध के अंतर्गत जैसे मैंने बताया, यहाँ पर न केवल भाषा और लिपि, अब यहाँ व्याकरण का हर एक पक्ष जिसमें आपकी वर्णमाला, वर्तनी शुद्धिकरण के साथ साथ विकारी और अविकारी शब्दों को भी बेटा स्थान देने लगा है, इसलिए इसके अंक में जो है वो बहुत ही ज़्यादा मात्रा में बढ़ोतरी देखने को मिली है। पर्यायवाची भी मैंने समझा दिया और पर्यायवाची को याद करने का तरीका जानेंगे। जब आप पर्यायवाची को याद करें तो प्रतिदिन पांच पर्यायवाची याद करें और पांच पर्यायवाची को दूसरे दिन जब आप रिपीटेशन लेकर चलें तो उन पांच पर्यायवाची को जो आपने याद किया है उसके साथ फिर आप चार या पांच जो है वो मिला सकते हैं। चलते फिरते उठते बैठते एक बार जैसे न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, जैसे मंत्र का जाप करते हैं, वैसे उसे याद करने की तैयारी कीजिए। और एक चीज़ क्लियर कर दूँ, हिंदी भाषा में बहुत अच्छे से एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूं कि हिंदी भाषा में यदि 100% की तैयारी करनी है, जिसमें से आपका 50% जो है वह याद करने वाला हिस्सा है, ये जितने भी हैं ना आपके, ये सब आपको याद करने वाले हैं। ठीक है, तो 50% हिस्सा है जो आपको याद करना है। बचे हुए 50% में से 30% ऐसे हैं जिसको आपको समझना है। संधि, समास, उपसर्ग, प्रत्यय, मुहावरा, लोकोक्ति, ये समझना है कि इसका प्रयोग कैसे किया जाएगा। ठीक है, और बाकी जो आपके बचे हुए हिस्से हैं प्रतिशत के, वो आपकी प्रैक्टिस है। आप अंश अनु, अनुच्छेद लेखन से जो आप आपका पठित गद्यांश बनेगा वो, संक्षेपण से जो आपकी प्रैक्टिस होगी वो, और पत्रचार जो आपका पत्र लेखन है वो आपकी रिटन प्रैक्टिस पर निर्भर करता है। दूसरी बात कि हिंदी भाषा को पर डे वन आवर्स देना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। विदाउट वन आवर्स आप हिंदी की तैयारी बिल्कुल नहीं कर सकते। यदि एक घंटा आप हिंदी पढ़ रहे हैं तो उस एक घंटे की हिंदी में 20 मिनट आप याद कीजिए, बचे हुए 10 से 15 मिनट में आप कोशिश कीजिए कि उसको जो चीज़ें हैं समझने की, उसके जो कॉन्सेप्ट है उसको क्लियर करने की, उसके डाउट्स को क्लियर करने की कोशिश कीजिए और बचे हुए हिस्से में आप लिखित परिणाम के तौर पर उसे लेखन के तौर पर प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि लेखन एक ऐसा माध्यम है जिससे वर्तनी की त्रुटि होने से बचत होती है। हमारे लेखन में हमारी जो लेखन शैली है उसमें सुधार होता है। साथ ही लिखते समय जो मात्रात्मक और व्याकरणिक नियमों की जो गलतियां होती है उसमें कमी आने लगती है, एक राइटिंग में सुधार होने लगता है, क्योंकि हिंदी एक ऐसी भाषा है जो शिरोरेखा में खींची जाती है जिस पर लगने वाले वर्ण की मात्रा ऊपर और नीचे, इसलिए कलम बार-बार उठाना पड़ता है। इस सिचुएशन को ध्यान में रखते हुए पर डे रिटर्न प्रैक्टिस को बहुत ज़रूरी से ध्यान रखिएगा। अब अगर हम विलोम शब्द की बात करें, विलोम शब्द भी सन 2019 में 4 अंक का पूछा गया था, लेकिन हमेशा से ये 2 अंक का विलोम शब्द जो है वो पूछा जाता है। ध्यान रखिएगा, अगर विलोम शब्द के अंतर्गत 4 ऑप्शन दिए हैं तो हर ऑप्शन में आधे अंक हैं, लेकिन केवल 2 दिया है, इसका मतलब है कि उस दोनों में एक-एक अंक हैं जो वो निर्धारित किए गए हैं। विलोम शब्द की शर्त होती है जिस तरह के शब्द पूछे जाएं उसको लिखा जाए। ध्यान रखिएगा, यदि आप विलोम शब्द लिख रहे हैं तो विलोम शब्द में यदि वो साधारण बोलचाल का है, जैसे यदि वो सूर्य कह रहा है तब आपके द्वारा चंद्र लिखा जाएगा। आप चाहें तो क्रॉस का निशान लगा सकते हैं या तो विलोम शब्द के लिए इस चिन्ह का निशान जो है लगाएंगे। बराबर का निशान विलोम शब्द में मत लगाइएगा। दूसरी बात, यहाँ पर अगर हम सूर्य इक्वल चंद्र करेंगे तो विलोम शब्द में वो गलत प्रभाव डालता है। विलोम शब्द के लिए या तो आप क्रॉस करेंगे या तो इस तरह के चिन्ह का प्रयोग आप विलोम शब्द में करेंगे। दूसरी बात, जहाँ आपको प्रश्न में स्थान दिया जाता है वहाँ कभी मत लिखिएगा, ठीक है। कुछ बच्चे क्या करते हैं कि जब प्रश्न दिया जाता है निम्न के पर्यायवाची लिखिए, तो वहाँ पर जो क्वेश्चंस में जो जगह होता है कुछ बच्चे वहाँ लिखते हैं। नहीं, कभी भी ऐसी गलती बेटा मत कीजिएगा। किसी भी मुख्य परीक्षा के कोई भी प्रश्न पत्र में आप प्रश्न के बगल में उसका उत्तर मत लिखिएगा, दिए गए स्थान में ही उस प्रश्न के उत्तर को लिखने का प्रयास कीजिएगा। विलोम शब्द के लिए भी कभी आपको एक लाइन कभी दो लाइन जो है वो दी जाती, आजू-बाजू लिखा जा सकता है, ऊपर नीचे लिखा जा सकता है, लेकिन जहां पर प्रश्न है वहां उत्तर मेंशन बिल्कुल भी मत कीजिएगा। इसके बाद आते हैं, यदि हम समुच्चारित शब्द की बात करें तो समुच्चारित शब्द से भी हमेशा 2 नंबर का 3 नंबर का प्रश्न पूछा गया, जैसे अवधि और अवधि में अर्थभेद बताइए, इसी प्रकार अंश और अंश में अर्थभेद बताइए। तो अंश किसी भी भाग को, टुकड़े को, हिस्से को कहा जाता है, लेकिन अंश का मतलब होता है कंधा, ठीक है। इसी प्रकार यदि हम छोटा उ की मात्रा वाला कुल कहें, इसका मतलब होता है समस्त, वंश या फिर हम कह सकते हैं संपूर्ण, लेकिन बड़े ऊ के कुल की बात अगर हम कहते हैं तो इसका मतलब होता है नदी का किनारा। इससे संबंधित प्रश्न आपको पूछा गया है, लेकिन 2018-19 में से चार चार नंबर के प्रश्न पूछे गए थे, 2021 में इससे प्रश्न जो है वो नहीं पूछा था। एक सार्थक शब्द की बात की जाए तो एक सार्थक शब्द है जो आपका वन वर्ड सब्सटीट्यूट है, यानी कि वाक्यांशों का एक शब्द है। इससे तीन नंबर के प्रश्न जो है वो पूछे जाते थे, लेकिन प्रश्न के पाठ्यक्रम में परिवर्तन के बाद में इस समूह आपके जो वाक्य, वाक्यांशों के एक शब्द है इससे चार अंक के प्रश्न पूछे जा रहे हैं, यानी कि चार वाक्यांश दिया जाता है। जैसे जिसके आने की तिथि मालूम ना हो, इसके लिए एक उचित शब्द का चयन कीजिए। इस तरह का आपको चार नंबर का सार्थक जो आपका वाक्यांशों के एक शब्द है उससे प्रश्न पूछा जाता है। अब आते हैं संधि, जो स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि है। 2012 से लेकर 2017 तक केवल दो अंक का प्रश्न था, यानी कि निम्न का संधि विच्छेद कीजिए और संधि की पहचान कीजिए। पाठ्यक्रम में परिवर्तन के बाद देखा जाए तो इसी संधि से चार अंक के प्रश्न 2018 में और 19 में पूछा, यानी इसके दो हिस्से कर दिए। कैसे कि निम्न का संधि विच्छेद कर संधि की पहचान कीजिए, जगन्नाथ विद्यालय दे दिया, ठीक है। और दूसरा कहता है जगत धरनाथ की संधि कीजिए और संधि का नाम लिखिए। इस तरह यहाँ पर दो दो अंक के प्रश्न थे, लेकिन 2020 में संधि को स्किप कर दिया, लेकिन 2021 के प्रश्न पत्र में दो नंबर की संधि जो है वो पूछी गई। सामासिक शब्द रचना की बात की जाए तो 2017 तक संधि की तरह समास से भी केवल दो अंक के प्रश्न पूछे जाते थे कि दिगंबर के संधि समास की पहचान कीजिए, लंबोदर का समास विग्रह कर समास का नाम लिखिए। लेकिन पाठ्यक्रम में परिवर्तन के बाद देखा जाए तो यहाँ समास से भी चार अंक के प्रश्न पूछे गए, यानी कि दो पक्ष हो गए। समास विग्रह करके समास की पहचान करना है और समस्त पद बनाकर भी समास की पहचान करनी है। अब 2021 में समास से जो प्रश्न पूछा गया, यहाँ समास से जो प्रश्न पूछे गए उसमें समास के विग्रह नहीं पूछे गए, बल्कि समासिक जो शब्द हैं उससे प्रश्न ना पूछकर उस समास को परिभाषित करने के लिए कहा गया। जैसे कि अव्ययी भाव समास को परिभाषित करते हुए उसके दो उदाहरण प्रस्तुत कीजिए, तत्पुरुष समास से आप क्या समझते हैं, और इसी में अगला पक्ष देखने को देखा जाए तो समास विग्रह करके समास का नाम दीजिए। अब अगर उसमें चार ऑप्शन हैं तो हर समास के अंतर्गत आधा आधा अंक है, यदि वो चार नंबर का है तो एक एक अंक है। इस तरह समास से संबंधित प्रश्न जो है वो आपको पूछेगा। अब आता है तत्सम तद्भव की बात।
तत्सम तद्भव की बात की जाए तो तत्सम से तद्भव और तद्भव से तत्सम, ये हमेशा दो प्रश्न आपको जरूर पूछता है जो हर साल आपको पूछा करता है। 2012 से अगर देखा जाए तो इस तत्सम तद्भव की बात करें तो 2012 में आपको नहीं पूछा, 13 में दो नंबर का, 14 में स्किप करके आपके 15 में दो नंबर का, 16 में दो नंबर का, 17 में स्किप कर दिया, 18, 19, 20 तक दो दो नंबर के तत्सम शब्द से प्रश्न पूछा गया। और कैसा पूछा जाता है कि निम्न तत्सम शब्दों का तद्भव रूप लीजिए, लिखिए, और वैसे ही तद्भव दिया जाता है जिसके निम्न तद्भव शब्द का तत्सम रूप लिखिए कहता है। तो ध्यान से समझेंगे कि विलोम शब्द क्या है, अपने ही समान शब्द के विपरीत अर्थ को बताने वाला शब्द है और जैसा प्रश्न पूछा जाए वैसा उसका जवाब लिखा जाएगा। समुच्चारित शब्द उच्चारण की गलती से एक समान उच्चारित होने वाले शब्द को समुच्चारित शब्द कहते हैं, इसे ही भिन्नार्थक शब्द भी कहा जाता है। ठीक है, जिसके अंतर्गत अगर देखा जाए तो इस भिन्नार्थक शब्द में मात्रात्मक त्रुटि होती है और इसके वजह से उसके अर्थ जो है वो भिन्न होते हैं। एक सार्थक शब्द की बात की जाए तो इसे वन वर्ड सब्सटीट्यूट यानी कि वाक्यांशों का एक शब्द कहा जाता है और इसी वाक्यांशों के एक शब्द को स्थापन्न शब्द भी कहते हैं, अनेक शब्दों का एक शब्द कहते हैं। और विलोम शब्द की तरह इसकी भी शर्त होती है, हम साधारण बोलचाल के शब्दों का प्रयोग यहाँ पर नहीं करते। जिसके आने की तिथि मालूम न हो तो हम अतिथि लिखेंगे, जिसके पार देखा जा सके तो पारदर्शी कहेंगे। ठीक है, जिसके बहुत से रूप हो तो बहुरूपी कहेंगे और बहुत से रूप को धारण करता है जो तो बहुरूपिया लिखेंगे। ऐसा ही इसमें उचित और सार्थक यदि आप वहाँ शब्द स्थापित कर देते हैं तो इसे ही स्थापन्न शब्द के नाम से पुकारा जाता है। संधि वर्णाक्षरों का संगम है तो समास जो है वो शब्द पदों के संगम को कहा जाता है। स्वर, व्यंजन और विसर्ग वर्णों के मध्य अगर प्रक्रिया संधि हो तो उसे स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि कहेंगे। और दो या दो से अधिक शब्द पद मिलकर जब एक नया शब्द पद बनाएंगे तो उस प्रक्रिया को समास की प्रक्रिया कही जाती है। संस्कृत के शब्दों का हूबहू वैसे ही रूप में यदि हम हिंदी भाषा में प्रयोग करते हैं तो उसे हम तत्सम शब्द कहते हैं। ठीक है, और संस्कृत के शब्दों का यदि हिंदी रूपांतरण कर दिया जाता है बगैर किसी अर्थ में परिवर्तन के तो उसे तद्भव कहा जाता है। चंद्र है तो हम चांद लिखेंगे, अग्र है तो हम आगे लिखेंगे, अंगुष्ठ है तो हम अंगूठा लिखेंगे, तनय है तो हम बेटा लिखेंगे। इसी प्रकार अगर देखा जाए तो हम यहाँ पर लौह है तो लोहा लिखेंगे। अब यह तत्सम से तद्भव हो गया। अब कहता है मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पर सूरज का तत्सम रूप लिखिए, तब आप सूर्य लिखेंगे। ठीक है, यदि वह कहता है एग्जाम्पल के तौर पर जैसे कि बाल का तत्सम रूप लिखिए, तब वहाँ पर आप केश लिखेंगे। ठीक है, और इस तरह तत्सम तद्भव परिवर्तन के बहुत सारे नियम होते हैं। अधिकांशतः तत्सम शब्द संस्कृत के होते हैं, इसलिए वो स्पेशल स्पेसिफिक नज़र आता है, उसकी पहचान होती है कि उसके शब्द थोड़े से कठिन होते हैं। दूसरी बात कि तत्सम शब्द में अधिकांशतः देखने को ये मिलता है कि यहाँ पर तत्सम शब्द में एक हाफ और एक कंप्लीट लेटर, जैसे पुत्र, अग्नि कहता है, इसी प्रकार अगर देखा जाए तो चंद्र कहता है, ऐसे शब्द से इसकी पहचान जो है होती है। जब तत्सम से तद्भव परिवर्तन किया जाता है तो अधिकांशतः तद्भव शब्द चंद्र बिंदु वाले हो जाते हैं। चक्षु है तो आँख हो जाता है, धूम्र है तो धुआं हो जाता है, मुख है तो मुंह हो जाता है। और इस प्रकार तत्सम तद्भव से हमेशा दो नंबर के अंक जो है आपको पूछे जाते हैं। अब शब्द शुद्धि की बात की जाए तो शब्द शुद्धि है आपका वर्तनी शुद्धिकरण। शब्द शुद्धि है आपकी वर्तनी शुद्धिकरण, जिससे आपको प्रश्न की अगर बात की जाए तो दो अंक का प्रश्न आपको 2015-16 तक दो अंक का पूछा करता था, यानी कि चार वर्तनी जो होती थी जिसमें अशुद्धि होती थी। अब दिमाग का खलल क्या कहता है कि वर्तनी शुद्ध करके लिखने के लिए कह रहा है, मतलब कि सारे गलत होंगे? नहीं बेटा, कभी-कभी क्या करता है कि चार ऑप्शन यदि दिया है ना, तो कभी-कभी ऐसा होता है कि एक ऑप्शन का जो आंसर होता है वो अपने आप में क्लियर होता है, परंतु हमारी मानसिक सोच ये कहती है चूंकि वर्तनी शुद्ध करने को दे रहा है तो मात्रात्मक त्रुटि होगी, यह सोचकर हम शुद्ध होकर अब हम वहाँ पर भी उसे अशुद्ध रूप में प्रस्तुत कर देते हैं। तो वर्तनी शुद्धि कहाँ से आई? भाषा बोध के अंतर्गत वर्णमाला से संबंधित पक्ष को यदि आप पढ़ते हैं तो वहाँ पर से शब्द शुद्धि यानी वर्तनी शुद्धिकरण से प्रश्न पूछा जाता है, जो 2018 में तीन नंबर का, 2019 में छः नंबर का, 20 में केवल दो नंबर का और 2021 में तीन नंबर का वर्तनी शुद्धिकरण आपसे पूछा था। अगर छः जो आपके दे रहा है ऑप्शन तो हर प्रश्न में आधे अंक होंगे, यदि वो तीन दे रहा है तो हर जो आपके टॉप उसमें जो आपके होंगे उसमें एक एक अंक निर्धारित होगा। वाक्य शुद्धिकरण की ओर चलते हैं तो वाक्य शुद्धिकरण यानी कि आपका जो वाक्य शुद्धि है इससे संबंधित प्रश्न हमेशा से आपको पूछता है। वाक्य शुद्धिकरण में देखा जाए तो ये 2017 तक केवल चार देता था, यानी कि मेले में अनेक जीव जंतु की भीड़ थी कहता है, ठीक है, इसको शुद्ध करके लिखना है। तो मेले में अनेक जीव जंतु की भीड़ थी कहता है, तो मेले में जीव जंतुओं की भीड़ थी। अब देखा जाए तो अनेक शब्द और भीड़ शब्द जो है वो आपके बहुवचन शब्द है, इसलिए ऐसी शुद्धि करनी होती है कि वाक्य का अर्थ में परिवर्तन होना नहीं चाहिए। उसमें जो व्याकरणिक गलतियां हैं, क्या व्याकरणिक गलतियां विकारी शब्द से संबंधित है, क्या आपकी व्याकरणिक गलतियां अविकारी शब्द से संबंधित है, काल संबंधी, वचन संबंधी, लिंग संबंधी, संज्ञा सर्वनाम संबंधी, विशेषण संबंधी जो त्रुटियां होंगी उन्हीं त्रुटियों को सुधार कर लिखना है।
तो वाक्य शुद्धिकरण के लिए हमें क्या करना होगा? प्रतिदिन मौखिक रूप से जो उच्चारण है उसमें शुद्धता का होना ज़रूरी होगा, क्योंकि मौखिक उच्चारण यदि शुद्ध है तो वर्तनी शुद्ध होगी और व्याकरणिक नियमों की यदि जानकारी है तो हमारी जो व्याकरणिक नियमों की जानकारी होंगे तो वाक्य शुद्ध होंगे। तो वाक्य शुद्धिकरण के जितने नियम हैं उसको पढ़ना ज़रूरी है, क्योंकि 2019 में छः अंक का, 2020 में छः अंक का था, लेकिन वाक्य शुद्धि से संबंधित 2021 में केवल तीन अंक के प्रश्न जो है वो पूछे गए थे। हमेशा से उपसर्ग और प्रत्यय से केवल दो अंक के प्रश्न पूछे जाते रहे हैं, कभी पूछा है कभी नहीं पूछा है। लेकिन देखा जाए तो उपसर्ग और प्रत्यय से 2018 के बाद में प्रश्न जो है पूछा गया। 2018, 19, 20, 21 में कभी उपसर्ग और प्रत्यय से आप क्या समझते हैं? उपसर्ग को परिभाषित करते हुए एक उदाहरण प्रस्तुत कीजिए, या प्रत्यय किसे कहा जाता है उदाहरण द्वारा प्रस्तुत कीजिए। इस तरह के प्रश्न पूछते हुए 2019 में आपको छः छः अंक के, 2020 में चार चार अंक के और इस साल वर्तमान में दो दो अंक के उपसर्ग और प्रत्यय से प्रश्न जो है पूछा गया। हमेशा से अपना स्थान बनाकर चलता आया है हमारा मुहावरा और लोकोक्ति। ये मुहावरा और लोकोक्ति, ये हमेशा से मुहावरे तीन अंक के और लोकोक्ति भी तीन अंक का, मतलब कि छह अंक का केवल मुहावरा और लोकोक्ति से प्रश्न आपको पूछा जाता है। तो मुहावरा एक वाक्यांश होता है जो एक लाक्षणिक अर्थ को प्रस्तुत करता है और जब हमें मुहावरे का वाक्य प्रयोग करने दिया जाता है तो वह मुहावरा जो है उस वाक्य में जिस भाव के लाक्षणिक अर्थ को प्रस्तुत कर रहा है वहीं उसका प्रयोग किया जाता है। इससे संबंधित प्रश्न की यदि बात की जाए, जैसे कि कह सकते हैं कि रानी लक्ष्मीबाई ने अंग्रेजों से लोहा लिया, इस वाक्य के लिए उपयुक्त मुहावरे का चयन कीजिए कहकर ऑप्शन भी दे सकता है, या सिंपल सा प्रश्न कह सकता है कि लोहा लेना का अर्थ लिखते हुए इसका वाक्य में प्रयोग कीजिए। इसी का एक दूसरा पक्ष अब लोकोक्ति से पूछने लगा है कि निम्न लोकोक्ति का अर्थ स्पष्ट कीजिए, और इस तरह मुहावरा लोकोक्ति से आपके तीन-तीन अंक के प्रश्न पूछे जाते हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात की जाए तो अब तक हमने जितनी चीज़ों के बारे में जाना, ये आपकी सारी चीज़ों में से 60% का पोर्शन ऐसा है जो आपको याद करना है। ठीक है, वाक्य शुद्धिकरण और वर्तनी शुद्धिकरण आपकी प्रैक्टिस है, बाकी देखा जाए तो अधिकांश चीज़ें हैं जो आपको याद करने वाली हैं। संधि और समास भी आपकी डेली प्रैक्टिस में होना ज़रूरी है। अब आते हैं सबसे महत्वपूर्ण जो है पत्र लेखन। पत्र लेखन की यदि बात करी जाए, जिसे पत्राचार कहा जाता है, यह केवल छः अंक का हिस्सा रखा करता था आपके सत्रह तक, जिसमें हमेशा केवल दो ही प्रश्न हुआ करते थे। जैसे दो नंबर का पूछ दिया जाता था कि कार्यालय पत्र से आप क्या समझते हैं, कभी पूछ दिया जाता था शासकीय और अर्धशासकीय पत्र में अंतर बतलाइए, कभी कह दिया जाता था एग्जाम्पल के तौर पर कि आप कार्यालय पत्र को समझाते हुए एक कार्यालय पत्र का प्रारूप तैयार कीजिए। तो अगर एक ही प्रश्न देता था तो उस प्रश्न के अंतर्गत दो अंक हुआ करते थे। कहता है मान लीजिए कि कार्यालय पत्र से आप क्या समझते हैं, कार्यालय पत्र का प्रारूप तैयार कीजिए, तो दो नंबर आपके कार्यालय पत्र को क्या समझते हैं आप उसके आंसर के लिए, और चार नंबर उसके प्रारूप तैयार करने के लिए होता है। लेकिन पाठ्यक्रम में जब परिवर्तन किया गया और तमाम प्रकार के पत्राचार के पक्षों को स्पष्टीकरण किया गया कि भैया देखो यहाँ पर प्रपत्र पढ़ना है, परिपत्र पढ़ना है, प्रारूप लेखन पढ़ना है, यहाँ तक कि विज्ञापन पढ़ना है, पृष्ठांकन पढ़ना है, टिप्पणी लेखन पढ़ना है, प्रतिवेदन पढ़ना है, अधिसूचना पढ़नी है, शासकीय अर्धशासकीय कार्यालय पत्र, इतनी सारी चीज़ें पढ़नी है। अब हमारी परेशानी कहाँ होती है, जब हमें वहाँ पर प्रश्न पूछा जाता है। तो देखिए सडनली जो छः अंक का प्रश्न हुआ करता था 2018 में 16 नंबर का आपको प्रश्न पूछा है, जिसमें सीधे से सीधे 10 अंक की बढ़ोतरी कर दी गई। और यहाँ पर तीन से चार प्रकार के प्रश्न यहाँ पर एक ही पक्ष से पूछा गया। अब हमारी परेशानी का सबब क्या होता है कि जब हमें वह दिया जाता है तो हमारे पास जो शासकीय पत्र होते हैं उसकी पंद्रह से सोलह सीढ़ियाँ होती हैं, ठीक है। अब पंद्रह से सोलह सीढ़ियाँ होती हैं और वहाँ पर दी जाती है हमारी कितनी लाइन, मान लीजिए महज दस लाइन। अब हम क्या करते हैं, उस दस लाइन में जितना हमारे पास आता है हम उतना मेंशन कर देते हैं, बाकी चीज़ों को हम छोड़ देते हैं। तो ध्यान रखिएगा, पत्राचार एक ऐसा पत्र लेखन का दायरा है जिसमें शासकीय पत्रों की एक रूपरेखा जो होती है ना, जिस फॉर्मेट में लिखा जाना है उस फॉर्मेट में लिखा जाना बहुत ज़रूरी है। माना कि हम अंग्रेजी पद्धति को पालन करते हैं, माना कि अंग्रेजी में जो पत्राचार होता है जहाँ सारी चीज़ें जो है वो लेफ्ट में आ जाती हैं, राइटर के लेफ्ट हैंड के साइड में, माना कि हम उसका प्रयोग करते हैं, परंतु ध्यान रखिएगा कि cgpsc मुख्य परीक्षा के अंतर्गत जितने भी शासकीय पत्र की रूपरेखा में हर एक हिस्सा बटा होता है, जैसे कि प्रेषक और प्रेषिती जो हैं वो राइटर के लेफ्ट साइड होते हैं, दिनांक और स्थान और जो होता है वो आपके राइट साइड होता है, जहाँ संबोधन है लेफ्ट में होता है, अभिवादन राइट में होता है, विषय और संदर्भ लेफ्ट में होते हैं, जो प्रतिलिपि का हिस्सा है लेफ्ट में होता है। ये सारी चीज़ों को बेटा ध्यान रखिएगा, क्योंकि हर एक जगह में अंक जो हैं वो निर्धारित होते हैं। पत्राचार की खासियत होती है कि हर एक जगह में अंक जो है वो निर्धारित होती हैं। अब हम करें तो क्या करें, ऐसी सिचुएशन में यदि आपको पत्र लिखने के लिए कह रहा है कि अधिसूचना से आप क्या समझते हैं, एक अधिसूचना जारी कीजिए कहता है, तो अधिसूचना को लिखने के बाद में जब दूसरा अधिसूचना आपको जारी करना होगा तो वहाँ से जो आपके लाइन होंगे उसको बीच से आप पार्टीशन में डिस्ट्रीब्यूट कर दीजिएगा। यदि आपके पास आठ लाइन दिया हुआ है तो बीच से अगर उसको पार्टीशन कर देंगे ना तो आठ दूनी सोलह हो जाएंगे। और उसके बाद आप लिखने का प्रयास, हर एक पक्ष में अंक होते हैं बेटा, इसलिए ध्यान में रखते हुए पत्राचार की डेली रिटर्न प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है, खासकर प्रारूप। अब फिर से कंफ्यूजन होता है कि हम प्रारूप क्या करें। प्रारूप का मतलब होता है केवल format, fill in the blanks की तरह, लेकिन उसके कुछ नियम होते हैं। पत्र क्रमांक डैश डैश डैश, विषय डैश डैश डैश, महोदय डैश डैश डैश, ठीक है। इसी प्रकार मुझे यह कहने का निर्देश हुआ है कि, मुझे यह कहने का आदेश हुआ है कि, ऐसे चीज़ों से उसकी शुरुआत जो है वो होती है। अगर आप ऐसा लिखकर छोड़ते हैं तब ये प्रारूप है, लेकिन अगर आवेदन प्रस्तुत करने बोलेगा ना बच्चे, तो पूरा आपको वहाँ पर आवेदन विषय के अनुसार मेंशन करना होगा। जब वह विषय देता है तो उसी विषय पर बंधा हुआ आवेदन आपको लिखना है और किसी भी प्रकार से न तो आप वहाँ रोल नंबर मेंशन करेंगे, ना आप अपना नाम मेंशन करेंगे, न ही राज्य का, न ही किसी भी प्रकार का कोई भी मेंशन आपके द्वारा किया नहीं जाएगा। तो देखिए 2018 में 16 नंबर का, 2019 में 8 नंबर का, 20 में 16 नंबर का और 2021 में 14 अंक के केवल पत्राचार से प्रश्न जो है वो पूछे गए हैं। हिंदी साहित्य के इतिहास की बात की जाए, हिंदी साहित्य के इतिहास से संबंधित प्रश्न में 2017 तक केवल दो अंक के प्रश्न पूछे जाते थे कि modern vernacular literature of northern Hindustan किसने लिखा है, ठीक है, हिंदी साहित्य का बाकी इतिहास किसने लिखा है, या कह सकता है 1050 से 1375 को आदिकाल के नाम से किस साहित्यकार ने नामकरण किया था, ऐसे प्रश्न जो है वो पूछे जाते थे। लेकिन जब पाठ्यक्रम का परिवर्तन हुआ तो यहाँ से प्रश्न का दायरा बढ़ गया। देखिए आठ से छः, चौदह और ग्यारह अंक के प्रश्न इससे पूछे गए हैं, इसका दायरा बढ़ गया कि निर्गुण ब्रह्म के दो कवि लिखिए, भारतेंदु युगीन दो पत्रकारों के नाम लिखिए, भारतेंदु युगीन दो कवि और उसकी रचनाओं के नाम लिखिए, रीतिकाल की विशेषताएं लिखिए। इसी प्रकार कह सकता है आदिकाल को बीजवपन काल किसने कहा, इस तरह का प्रश्न हिंदी साहित्य के इतिहास से आपको पूछा गया। साहित्यकार एवं उसकी रचनाओं की बात की जाए तो यह छत्तीसगढ़ के साहित्यकार हैं, है ना। छत्तीसगढ़ के साहित्यकार से पहले चार अंक के प्रश्न पूछे जाते थे कि लोचन प्रसाद पांडे के द्वारा रचित एक साहित्यिक रचना का नाम लिखिए, या कह सकता था शेक्स और शेक्सपियर की कॉमेडी ऑफ एरर्स का अनुवाद पुरुझुरु के नाम से किसने किया है, या कह सकता है मुकुटधर पांडे की रचना का नाम लिखिए, या कह सकता है कलिकाल नाटक नामक नामक नाटक किसने लिखा है। तो ये छत्तीसगढ़ साहित्यकार से संबंधित है, जिसमें छः अंक के प्रश्न उन्नीस और अट्ठारह में पूछे, बीस में चार अंक और आपके इक्कीस में तीन अंक के प्रश्न पूछे गए थे। जब दो हज़ार अट्ठारह में नवीन पाठ्यक्रम के साथ में प्रश्न पत्र आया तो यहाँ पर हमारे 2017 तक अपठित गद्यांश हमारे सिलेबस में ही नहीं था, लेकिन जैसे ही अनसीन पैसेज आया 2018 में तो छः अंक का अपठित गद्यांश से प्रश्न पूछा जाता है। और यह अपठित गद्यांश क्या होते हैं? किसी भी साहित्यकार की साहित्यिक रचनाओं को जिसकी किसी एक ऐसे गद्य को वहाँ पर दिया जाता है जिसके अंतर्गत व्याकरणिक पक्ष होते हैं या कोई रेखांकित शब्द वाक्य होता है या उसके प्रश्नोत्तर होते हैं जिससे संबंधित प्रश्न आपको पूछा जाता है और उससे संबंधित प्रश्न का उत्तर वहीं से ढूंढ कर लिखना है। इसके अंतर आप देखिएगा भाव पल्लवन भी इसी के अंदर जो है वो समाया है। मान लीजिए कहता है किसी अनुच्छेद में कि साहित्य और समाज में घोर संबंध है, ठीक है, उस गद्यांश के अंतर्गत एक लाइन है साहित्य और समाज का घनिष्ठ संबंध है। अब उसको अंडरलाइन कर दिया और प्रश्न क्या कहेगा, इस रेखांकित वाक्य का अर्थ भेद स्पष्ट कीजिए कहता है, तो आप एक्सप्लेनेशन के माध्यम से उसका आंसर जो है वो देंगे और इससे संबंधित छः नंबर के प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं। अब आता है अंत में आपका अनुवाद लेखन। अनुवाद लेखन की बात की जाती है तो अनुवाद लेखन क्या होता है? किसी आधार भाषा को लक्ष्य मानकर लक्ष्य भाषा में अगर अनुदित कर दिया जाता है, किसी ऐसी भाषा जिसमें कोई साहित्यिक प्रयोग किए जा चुके हैं उसके मूलभूत आवश्यक तत्वों को यदि किसी दूसरी भाषा में प्रस्तुतिकरण कर दिया जाता है तो उसे अनुवाद लेखन कहा जाता है। हालांकि यहाँ पर अंग्रेजी से हिंदी में और हिंदी से अंग्रेजी में आपको प्रश्न जो है वो पूछे जाते हैं अनुवाद करने के लिए। तो 2017 तक यह पाठ्यक्रम में नहीं था, लेकिन 2018 में 10 अंक का, 19 में 8 अंक का और 20-21 में 10-10 अंक के पूछे गए। मतलब 5 नंबर का अनुच्छेद देगा अंग्रेजी भाषा का जिसका हिंदी में अनुवाद करना है, और इसका दूसरा पक्ष कि 5 हिंदी के वाक्य दिए जाएंगे, इसे अंग्रेजी भाषा में आपको अनुवाद करना होगा। तो 5-5 करके 10 नंबर का अंक जो है अनुवाद लेखन में पूछा जाता है। और इस तरह देखा जाए तो 2000 आपके 18 तक केवल 50 अंक के प्रश्न आपके 50 अंक के प्रश्न जो है 2017 तक पूछे जाते थे, लेकिन 2018 से यहाँ 100 अंक के प्रश्न आपको हिंदी भाषा में पूछे जाते हैं और हर एक पक्ष का अपना महत्वपूर्ण स्थान है। तो ध्यान से समझने वाली बात है कि जब पाठ्यक्रम में परिवर्तन किया गया तो पाठ्यक्रम में परिवर्तन के बाद हम क्या पाते हैं? पाठ्यक्रम में परिवर्तन के बाद ये पाते हैं कि 2018 में जो नवीन पाठ्यक्रम जोड़ा गया है उस टॉपिक के आधार पर सबसे हमने पहले पाया पत्राचार के अंतर्गत ऐसे तथ्यों को जिससे संबंधित प्रश्न आपको अंकों की बढ़ोतरी और प्रश्नों की बढ़ोतरी के साथ में हमने पाया।
एक और पक्ष है जिससे प्रश्न पूछे जाते हैं नवीन पाठ्यक्रम के अंतर्गत, जिसे पत्रकारिता कही जाती है। जब पहले ही वर्ष पत्रकारिता के प्रश्न पूछे गए तो पाँच अंक का पत्रकारिता से प्रश्न पूछा गया था। दूसरे वर्ष भी पाँच अंक की पत्रकारिता से प्रश्न जो है वो पूछे गए थे। लेकिन इस समय जब 2021 की बात की जाए तो 2021 के अंतर्गत पत्रकारिता से संबंधित प्रश्न हमसे पूछा नहीं गया था, बल्कि इसके बदले यहाँ व्याकरणिक पक्ष से ज़्यादातर प्रश्न जो है वो पूछे गए थे। 2012 से 2017 तक के हिंदी के प्रश्न पत्र के भाग में एक से 50 अंक का प्रश्न पत्र हुआ करता था, लेकिन जब संस्कृत भाषा को हटा दिया गया तो संस्कृत का जो 50 अंक था वह हिंदी भाषा में जोड़ दिया गया और आपने अंक के माध्यम से जान लिया कि जो दो अंक के प्रश्न हुआ करते थे उनके अंकों में बढ़ोतरी कभी चार, कभी तीन, कभी छः के माध्यम से बढ़ा दिया गया। और यहाँ से देखेंगे कि प्रश्न पत्र किस तरह से पूछे जाते थे। तो अब हम यहाँ पर चर्चा करेंगे कि किस वर्ष के प्रश्न पत्र में किस हद तक और कैसे प्रश्न जो है आपसे पूछे गए हैं। देखिए, ये जो प्रश्न पत्र है वह सन 2012 का है। 2012 में जहाँ पहला भाग में 50 नंबर की हिंदी आती थी, उससे संबंधित प्रश्नों को अगर हम देखते हुए चले तो किस प्रकार के प्रश्न आते थे। सबसे पहला प्रश्न में दो हिस्से होते थे, जिसमें पहला कहता था निम्न में से किसी एक पर लगभग 50 शब्द में टिप्पणी लिखिए, राजभाषा और संपर्क भाषा। ये हुआ करता था आपका आपका दो नंबर का, यानी कि राजभाषा और संपर्क भाषा को आपको एक्सप्लेन करना था, ठीक है। दूसरा इसी का पक्ष था जिसमें मुहावरों का अर्थ स्पष्ट करते हुए उनको अपने वाक्य में प्रयोग कीजिए। अब देखिए बेटा, ये उस समय क्वेश्चन पेपर आपके हाथ में रहा करते थे और आंसर कॉपी आपको अलग मिला करती थी, इसलिए कुछ बच्चे से मैंने ये प्राप्त किया है जो उसके बगल में उसका आंसर मेंशन किया है। आप ऐसा बिल्कुल भी मत करेंगे। जब कभी भी मुख्य परीक्षा में आप लिखें तो प्रश्न जो दिया है उसके बगल में बिल्कुल भी ना लिखें। वर्तमान समय में टू इन वन पेपर आते हैं, आप सभी को पता है कि प्रश्न के नीचे उसका उत्तर लिखने का स्थान जो है वो दिया जाता है, इसलिए कोशिश करेंगे कि प्रश्न का जो नीचे स्थान दिया है केवल वहाँ पर मेंशन करें। मुहावरे का अर्थ स्पष्ट करते हुए अपने वाक्य में प्रयोग कीजिए कह रहा है, और ये आपके तीन नंबर का है, यह आपके लिए तीन नंबर का है। यानी कि यहाँ पर अंगारों पर पैर रखना, अपना समूह लेकर रह जाना, चींटी के पर निकलना कह रहा है, अर्थ तो लिखेंगे परंतु वाक्य में इसका प्रयोग जो है वो किया जाएगा। इसके बाद प्रश्न को देखते हैं, क्योंकि ये महज पचास अंक का था, इसमें दूसरे में पहले के प्रश्न के अंदर में क ख ग तीन सेक्शन थे, तो ग में लिखा है निम्नलिखित स्थितियों के लिए प्रस्तावित विकल्पों में से सर्वाधिक विकल्प चुनकर लिखिए।
अब यहाँ पर दिखा है कि यहाँ पर आपको जो है वाक्य प्रयोग कर दिया गया है कि विक्की ने साल भर मौज मस्ती की, मगर परीक्षा के लिए तैयार किए गए चार सवाल प्रश्न पत्र में आ गए और वह अच्छे से अंक से उत्तीर्ण हो गया। अब यहाँ वाक्य प्रयोग कर दिया गया और ऐसी स्थिति के लिए यहाँ पर उचित लोकोक्ति को चयन करने के लिए यहाँ पर प्रश्न आपसे पूछा है। अब आते हैं इसके बाद के प्रश्न को जानने के लिए। इसके बाद के प्रश्न में प्रश्न नंबर दो, ठीक है, प्रश्न नंबर में दो में देखिए यहाँ पर स्पष्ट कह रहा है निम्नलिखित के दो दो पर्याय लिखिए। यहाँ पर दिया है पारिजात और दिया है दर्पण, ठीक है, इसके दो दो पर्याय लिखिए कहता है, और ये कितने नंबर का है, दो नंबर का, यानी इसमें दो लिखना है आपको और इसके भी दो। अब जैसे शीशा और आईना लिखा, अब यहाँ पर केवल दो लिखा है तो आपको तीसरा लिखने की ज़रूरत नहीं है, जितना पूछा जाए केवल उतना ही लिखा जाए। क्यों बताएं? क्योंकि स्कूल में यदि आप दो के बदले तीन लिख रहे हैं, होता क्या है स्कूल में, यदि पहला गलत है, दूसरा और तीसरा सही है, तो चूंकि वह विद्यालयीन परीक्षा है आपको अंक दिए जा सकते हैं, लेकिन यह मुख्य परीक्षा है, यह एक प्रतियोगी परीक्षा है, इसलिए यहाँ पर जरा सी भी गलती आपके अंक की कटौती करने के लिए साक्षर हो जाएगा। इसी परिस्थिति में केवल दो ही मेंशन कीजिए। अगर आपके द्वारा शीशा और आईना लिखा है तो पूरे अंक आपको प्रदान किए जाएंगे। गलती से यदि आपने शीशा के जगह कोई दूसरा शब्द लिख दिया, महज इधर दोनों का सही भी होगा तो इधर आपको तीसरे में अंक प्रदान नहीं किया जाएगा बेटा। इसलिए ध्यान रखिए, जितना पूछा जाए, जितना मालूम हो उतना ही लिखा जाए, अन्यथा अनावश्यक लिखने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। नीचे विलोम शब्द लिखने के लिए कहा है, यहाँ चार विलोम दिए हैं और दो नंबर का है, यानी कि यहाँ हर विलोम शब्द में केवल आधा अंक जो है वो निर्धारित किया गया है। इसके बाद यहाँ प्रश्न दिया है तत्सम से तद्भव परिवर्तन का। निम्नलिखित शब्दों के तद्भव रूप लिखिए। इधर तत्सम है, इसका तद्भव रूप लिखना है। यही प्रश्न केवल आपके दो अंक का पूछा जाता था, संधि विच्छेद करने के लिए दिया जाता था। अब देखिए संधि विच्छेद भी दो नंबर का है जबकि दिया है चार, इसलिए यहाँ पर प्रश्न में केवल विच्छेद करने बोला है, नाम लिखने नहीं बोला। ध्यान रखिएगा, अगर यहाँ पर संधि विच्छेद करके संधि का नाम लिखिए कहता तो ये चार अंक का होता। जगत धन ईश बराबर जगदीश कहकर व्यंजन संधि लिखते तो एक अंक निर्धारित था, लेकिन यहाँ पर केवल संधि विच्छेद कह रहा है तो जगत धन ईश, मनः धन रथ, दिग धन अम, दिक धन अंबर, चे धन अयन कहता है। इतना ही अगर करके छोड़ते हैं तो हर क्वेश्चन में आपको आधे आधे अंक के हिसाब से जो आपके दो अंक है वो दिए जाते हैं। तो जितना पूछा जाए उतना लिखा जाए। अगली बात, अगले प्रश्न की ओर जाते हैं कि अगले प्रश्न ने क्या पूछा था। तो यहाँ पर देखा जाए तो इतने ही प्रश्न आपको 2000 जो आपके 12 हैं उससे संबंधित पूछा है। 2012 के समय में एक प्रश्न पत्र भाग दो संस्कृत का हुआ करता था, भाग तीन अंग्रेजी का हुआ करता था और भाग चार जो है वो आपकी छत्तीसगढ़ी भाषा की हुआ करती थी। अब आते हैं इस 2012 के बाद के इन्हीं प्रश्नों को किस दायरे में बांधा गया उसको जानने के लिए। अब 2012 के बाद में हम चलते हैं 2014 के प्रश्न पत्र को जानने के लिए। 2014 में भी किस तरह के प्रश्न पूछे गए थे, अगर हम इसको लेकर चलें तो हम यहाँ पर बिल्कुल ही उसी को फॉलो करते हुए देख पा रहे हैं कि यहाँ भी 50 अंक का आपका हिंदी है जिससे संबंधित प्रश्न पूछे गए हैं। 2015 में 2015 में अब यहाँ पर प्रश्न को थोड़ा सा बदल दिया गया। जो पहला पक्ष आपका शब्द, आपके जो आपके भाषा से पूछे जाते थे वहाँ पर शब्द और वर्ण में अंतर स्पष्ट करने के लिए पूछा गया। दूसरा, निम्नलिखित बहुविकल्पीय प्रश्नों का उत्तर लिखने बोला गया और यहाँ से प्रश्न देखिए किस प्रकार बदल दिया कि पर्यायवाची से यहाँ पर प्रश्न जो है वो विकल्प के तौर पर पूछे गए कि निम्नलिखित बहुविकल्पीय प्रश्न दे, पुष्प का पर्यायवाची शब्द इनमें से ढूंढ कर लिखना है, समुद्र का पर्यायवाची है जो ढूंढ कर लिखना है। तो अब तक 2012, 13, 14 तक सिर्फ यह कह रहा था कि पर्यायवाची शब्द लिखिए, निम्न के दो दो पर्यायवाची लिखिए। यहाँ से पर्यायवाची के प्रश्न को पूरी तरह से बदल दिया गया। समुद्र का पर्याय है, कहता है नीरद है, जलधि है, वारिद है और आपका अम्बुद है। तो ध्यान रखिएगा कि जल का पर्यायवाची याद करने से आप जल से संबंधित कमल का, बादल का और आपके समुद्र का पर्यायवाची जो है वो याद कर सकते हैं। इसको अगर आप अच्छे से तैयारी रखते हैं तो इस प्रकार के अगर प्रश्न देखा जाए तो पहुंचा था। तो चार तो प्रश्न आपके केवल पर्यायवाची से पूछा है। इसके खंड दो की बात की जाए तो विलोम शब्द है जो दो अंक का आपसे यहाँ पर पूछा गया है। तो जो विलोम शब्द है वह दो अंक के आपको यहाँ पर पूछे गए हैं और हर प्रश्न में आपके आधे अंक निर्धारित हैं। तीसरा है शुद्ध रूप लिखने के लिए वर्तनी शुद्धिकरण। इसके बाद मुहावरे का अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग, अर्थ स्पष्ट करने हुए वाक्य में प्रयोग लोकोक्ति का यहाँ पूछा है, संधि विच्छेद करने दिया है और इसके बाद आपको समासिक पद का विग्रह करने दिया है। यहाँ पर प्रत्यय को मेंशन किया है और यहाँ निम्नलिखित शब्द जो प्रत्यय के साथ प्रयोग उसमें प्रत्यय शब्द को पृथक करके लिखने की बात की गई है। समुच्चारित शब्द दिया है जिसका अर्थ भेद का स्पष्टीकरण करना है, वाक्यांशों का एक शब्द है और सभी आपके दो अंक और तीन अंक में अपने दायरे को जो है वो बांध कर चलते आ रहे हैं। तत्सम से तद्भव रूप लिखने के लिए कहा गया है, यह भी आपके दो अंक का है। वाक्य शुद्धिकरण है जो चार दिया है और चार में एक एक अंक जो है निर्धारित है। इसके बाद आपका दिया हुआ है संक्षेपण। संक्षेपण से संबंधित अगर प्रश्न आपको हल करने दिया जाता तो ध्यान रखेंगे कि संक्षेपण में गद्यांश का सार लगभग एक तिहाई शब्दों में लिखना होता है और एक शीर्षक देना होता है। और यहाँ देखिए मेंशन भी किया है कि पाँच अंक जो है आपके संक्षेपण में है और एक अंक है जो आपके उसके शीर्षक में देखने को मिलेगा। ऐसी सिचुएशन में आप संक्षेपण को कैसे हल करेंगे? तो संक्षेपण को हल करने के लिए सबसे पहले जो मूल अनुच्छेद है उसके वर्डिंग्स को काउंट करना जरूरी है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, ऐसा करके जितना अनुच्छेद में आपके शब्द दिए गए हैं उस अनुच्छेद के शब्द को आप रफ पेपर पर मेंशन कर लीजिएगा। जब आपके द्वारा संक्षेपण किया जाएगा बेटा तो ध्यान रखिएगा कि संक्षेपण करते समय मान लीजिए आपने संक्षेपण किया तो यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे मूल अनुच्छेद, है ना, मूल अनुच्छेद शब्द लिखें, सीमा लिखेंगे, मूल अनुच्छेद शब्द सीमा। मान लीजिए वहाँ पर मूल अनुच्छेद में आपके सौ शब्द हैं, ठीक है ना, आपने लिख दिया सौ शब्द, ठीक है। संक्षेपण शब्द सीमा, संक्षेपण शब्द सीमा यहाँ पर आप मेंशन करेंगे और सौ का एक तिहाई कितना होगा, सौ का एक तिहाई आपका तीस से लेकर आपके बत्तीस होंगे, तो आप यहाँ पर तीस लिखिए या फिर आप बत्तीस लिखिए। और शीर्षक को कैसे लिखेंगे, शीर्षक को या तो आप बीच में लिखेंगे। मान लीजिए आपका शीर्षक कह रहा है जैसे कि आपका जीवन गाथा, है ना, शीर्षक कह रहा है, मान लीजिए जीवन गाथा शीर्षक है, तो डबल इन्वर्टेड कॉमा में इसको पैक कर सकते हैं या इसको आप अंडरलाइन कर सकते हैं। इतना ही कर देने मात्र से समझ में आ जाता है कि यह एक शीर्षक है जो स्पष्ट दिखाई दे रहा है। कुछ बच्चे इस शीर्षक को जहां लाइन शुरू होती है वहीं लिखते हैं, तो शीर्षक कभी भी किनारे में लिखा नहीं जाता बेटा, शीर्षक को हमेशा बीच में लिखा जाता है। इस चीज़ का खास ख्याल रखेंगे कि जब आप संक्षेपण करें तो संक्षेपण करते समय जो शीर्षक होगा उसे आप बीच में मेंशन करेंगे और यहाँ से संक्षेपण शुरू करेंगे और अंत होने पर मूल अनुच्छेद शब्द सीमा और संक्षेपण शब्द सीमा ये मेंशन करना ज़रूरी है। अगर इतने नियम का पालन करते हैं ना बच्चों तो आपको संक्षेपण में भी बहुत अच्छे अंक जो है प्रदान किए जाते हैं। ठीक है, अब आते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। इसका अगला प्रश्न है आपके पत्रकारिता से संबंधित कि अर्धशासकीय पत्र का आशय स्पष्ट करते हुए प्रारूप प्रस्तुत कीजिए जो छह नंबर का था। खुद देखिए दो नंबर किसमें था आपके, अर्धशासकीय पत्र का आशय। अर्धशासकीय पत्र क्या है? जब दो समान अधिकारियों के मध्य शासकीय गतिविधियों के निपटान के लिए व्यवहारिक तौर पर यदि कोई पत्र आपके व्यक्तिगत रूप से लिखे जाते हैं सो अर्धशासकीय पत्र कहते हैं। तो दो नंबर उसमें हो गया। और उसका प्रारूप प्रस्तुत करना है कहते हैं तो प्रारूप जो होता है वह केवल रफ वर्क होता है। रफ वर्क यानी कि यहाँ पर आप जैसे यहाँ पर लिखते हैं प्रिय श्री ठीक है, इसको आपने छोड़ दिया। अब मुझे यह कहने का आदेश हुआ है कि ऐसा कहकर आपने छोड़ दिया, ठीक है, आपका सद्भावी कहकर आपने छोड़ दिया, ठीक है ना, आपका सद्भावी। अगर इस तरह आप इसे मेंशन करते हैं तो इस तरह अगर आप एक फॉर्मेट बनाते हैं तो उसे ही प्रारूप कहा जाता है, ठीक है ना। जब आप एक फॉर्मेट तैयार करते हैं कि आवेदन प्रस्तुत कैसे करना है, तब उसे प्रारूप कहा जाता है। इस चीज़ को खास ख्याल जो है आप ज़रूर रखेंगे, ठीक है, क्योंकि अगर आपने ऐसा मेंशन नहीं किया तो अंक जो है वो कट जाते हैं। इसके बाद हिस्सा रखा हिंदी साहित्य के इतिहास का काल विभाजन किस विद्वान ने पहले किया, इनमें से आपको ढूंढ कर बताना था। इसके बाद इसी का दूसरा हिस्सा देखते हैं, हिंदी साहित्य के आदिकाल को संधिकाल किसने कहा, ऐसे प्रश्न पूछा करते थे। अब इसके बाद छत्तीसगढ़ के साहित्यकार और उसकी रचनाओं से संबंधित प्रश्न आपको यहाँ पर पूछे गए। अब छत्तीसगढ़ के साहित्यकार से संबंधित प्रश्न की यदि हम बात करें तो यहाँ पर चार अंक का प्रश्न है जो आपको यहाँ पर पूछा गया है, चार नंबर का, यानी कि प्रत्येक साहित्यकार की बस्तर भूषण किसने लिखी, सुराज किस किसने लिखा, पर्रा भर्राई किसकी रचना थी, सुधी कुटुंब किसकी रचना थी, ऐसा कहकर आपके प्रश्न पत्र जो है वो पूर्ण हो जाते थे और यह केवल पचास अंक का हुआ करता था। लेकिन अब जानते हैं कि पाठ्यक्रम में परिवर्तन करने के बाद इसी पचास अंक के प्रश्न से सौ अंक के प्रश्न हेतु कितने स्तर तक के प्रश्न जो है आपसे पूछे जाते हैं। जब 2017 में संस्कृत को हटाया गया तो 2000 के परि अठारह के प्रश्न पत्र में संस्कृत के 50 अंक को इस हिंदी भाषा में जोड़ दिया गया और हिंदी भाषा का जो प्रश्न पत्र जिसे पाठ्यक्रम में स्पष्टीकरण करते हुए नवीन पाठ्यक्रम के माध्यम से प्रश्न पत्र की सूची तैयार की गई, प्रश्न पत्र का दायरा तैयार किया गया। तो अब यहाँ से देखते हैं कि किस प्रकार के प्रश्न जो है पूछे जाते थे। अब तक आपने पाया कि 2012 से लेकर 2015 तक के प्रश्न पत्र में पहला प्रश्न में हमेशा से 2012, 13, 14 में भाषा से संबंधित प्रश्न रहे हैं कि राजभाषा और राष्ट्रभाषा क्या होती है, मानक भाषा से आप क्या समझते हैं, लक्ष्य भाषा को स्पष्ट कीजिए। इस प्रकार का प्रश्न पहला प्रश्न का क वाले अंक में हुआ करता था। लेकिन इसी पहले प्रश्न के क में अब भाषा बोध से संबंधित प्रश्न आ गए, जिसमें स्वर क्या है, व्यंजन क्या है, इसका डेफिनेशन पूछ लिया। इसके अलावा वर्तनी शुद्धिकरण से आपको यहाँ पर प्रश्न पूछ लिया गया वर्णमाला से कि ट और व का उच्चारण स्थान बताइए, क और श का उच्चारण स्थान बताइए। यानी कि यदि आपने cgpsc pre की परीक्षा में व्याकरण पक्ष को नहीं पढ़ा है तो समझ लीजिए यहाँ आपके अंक जो हैं कितने ज़्यादा प्रभावित होंगे। सोचिए कि स्वर और व्यंजन का डेफिनेशन दो नंबर का है कि स्वर स्वतंत्र वर्ण होते हैं, बगैर किसी बाधा के यह कंठ से उच्चारित किए जाते हैं। व्यंजन हलंत वाले वर्ण होते हैं जो स्वर की सहायता से पूर्ण होते हैं। अ, इ, उ स्वर हैं, क, ख, ग ये हमारे व्यंजन हैं। ऐसा लिखने से पूरे दो अंक आपको प्रदान किए जाएंगे। इसके बाद इसी में दूसरा देखिए, वर्ण का उच्चारण स्थान के ट और व का उच्चारण कहाँ से होता है, क और श का कहाँ होता है, ये भी दो नंबर का प्रश्न है। अब यहाँ पर देखिए आपके दिए हैं निम्नलिखित शब्द के दो दो पर्यायवाची। अब दो अंक का है, पर्यायवाची दो दो लिखना है, होना तो चाहिए ये दो चार छः आठ नंबर का, लेकिन यहाँ पर केवल आधे आधे अंक में आपको दिया है। पर्वत का पर्यायवाची में यदि हम गिरी और पहाड़ कहते हैं, अनल अगर हम अग्नि और पावक कहते हैं, जलधि और वारिधि कहते हैं, नभ और आसमान कहते हैं, इस तरह अगर आप मेंशन करते हैं तो पूर्ण अंक आपको प्राप्त होंगे। विलोम शब्द की भी बात की जाए तो विलोम शब्द भी दो अंक का है। अथ का इति हुआ, आहुत का अनाहुत हुआ, है ना, व्यष्टि का समष्टि हुआ, इस प्रकार। प्रश्न नंबर तीन, समुच्चारित भिन्नार्थक शब्द से हमेशा जो प्रश्न पूछा जा रहा था कि कुल और कुल का अर्थभेद स्पष्ट कीजिए, अवधि और अवधि का अर्थभेद स्पष्ट कीजिए, अब वहाँ डेफिनेशन पूछ दिया कि समुच्चारित और भिन्नार्थक शब्द से क्या समझते हैं आप। दो नंबर का इसका प्रश्न जो है वो एक नंबर का हो गया। अर्थभेद यहाँ पर परिभाषा पूछ दी है और उसी को यहाँ पर अर्थभेद को स्पष्ट करने कहा है, जो तीन अंक का हो गया। आ रही बात समझ में? एक ही प्रश्न के दो पक्ष देखिए किस तरह उन्होंने बदल दिया। तत्सम रूप लिखिए, तद्भव रूप लिखिए कहता है। अब यहाँ पर देखने वाली बात है कि यहाँ पर तत्सम और तद्भव, यहाँ पर तद्भव रूप, ये तत्सम शब्द है जिसका तद्भव रूप लिखना है जो दो नंबर का है, और इसी का दूसरा पक्ष कि तत्सम रूप लिखना है क्योंकि यहाँ पर तद्भव रूप आपको नीचे दिया हुआ है। इसके बाद वाक्यांशों का एक शब्द दिया है जो चार अंक का है कि जिसे बुलाया ना गया हो तो अनाहुत होगा, है ना। किसी प्रश्न का तत्काल उत्तर दे सकने वाली बुद्धि तो तार्किक कौशल होगा, युद्ध की इच्छा रखने वाला तो युयुत्सु होगा। ऐसा अगर आप लिखते हो। दूसरी बात हजार दफा बता चुकी हूँ कि कुछ बच-, दूसरी बात हजार दफा बता चुकी हूँ कि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो इसके बगल में उत्तर को लिखते हैं। मत लिखिएगा बेटा, कभी भी प्रश्न के बगल में उसका उत्तर मत लिखिएगा। प्रश्न के नीचे जो स्थान दिए जाते हैं ना, उस पर ही उसका उत्तर जो है वो लिखा जाए तो ज़्यादा स्पष्ट नज़र आता है। इसके बाद आते हैं अगले प्रश्न में। अब यहाँ देखिए संधि के दो प्रकार के पक्ष मैंने पहले बताया कि जब अंक में बढ़ोतरी करी गई है तो प्रश्न में भी तो बढ़ोतरी करेगा, इसलिए संधि से दो प्रश्न कि संधि विच्छेद करना है और यहाँ उसकी संधि करनी है। इसी प्रकार समास से भी देखा जाए तो दो प्रश्न पूछा है, यहाँ पर क्या करना है, समास का विग्रह करना है और यहाँ पर समास की पहचान करनी है। इसके बाद उपसर्ग और प्रत्यय की ओर आते हैं। यहाँ पर उपसर्ग और मूल शब्द को अलग करना है। तो उप क्या होता है, पहले किसी भी धातु शब्द से पहले जुड़कर उसमें एक जब नयापन लाता है तो उसे उपसर्ग कहते हैं। तो अगर वो दुर्लभ कहता है, अन्वेषण कहता है, निरीक्षक कहता है, इसमें से मूल शब्द क्या है और इसमें उपसर्ग कौन सा जुड़ा है, ये दोनों बताना है। जैसे यहाँ पर अति उपसर्ग है, अति उपसर्ग है, ठीक है, और यहाँ पर उक्ति जो है वो हमारे लिए मूल शब्द है, ऐसा आपको वहाँ पर मेंशन करना होगा, ठीक है। जब इस तरह के प्रश्न पूछा जाए कि अत्युक्ति में अति उपसर्ग तथा उक्ति मूल शब्द है, ऐसा आपको वहाँ पर मेंशन करना पड़ेगा, ठीक है। अब आते हैं अगले प्रश्न की ओर। निम्नलिखित उपसर्ग से दो दो शब्द का निर्माण कीजिए कहता है। अब यहाँ पर क्या कह रहा है, इस उपसर्ग से दूसरा पक्ष कह रहा है कि दो दो शब्द का निर्माण कर। अति से अत्यावश्यक, परि से परिक्रमा, परिभाष कह सकते हैं, उपहार उपदेश कहते हैं, सहचर सहजमी कहते हैं, या उसी प्रकार सहगामी कहते हैं। अब यहाँ पर एक का दो वाक्यों में उत्तर दीजिए। अब यहाँ पर डेफिनेशन पूछा है, प्रत्यय किसे कहते हैं। उपसर्ग से दो प्रकार के प्रश्न पूछा, प्रत्यय की परिभाषा कि किसी भी धातु शब्द के अंत में जुड़ने वाले शब्द को प्रत्यय कहा जाता है। उसी उपसर्ग प्रत्यय से नया प्रश्न बना दिया भाई कि उपसर्ग प्रत्यय में अंतर स्पष्ट कीजिए, कितने नंबर का है, ये आपका दो नंबर का है। अब मुझे ये बताइए, अंतर स्पष्ट करने बोल रहा है तो आप लिख सकते हैं ना कि किसी भी मूल धातु शब्द के पहले जुड़ने वाले को उपसर्ग और बाद में जुड़ने वाले को प्रत्यय कहते हैं। उपसर्ग दो या एक वर्ण का होता है, लेकिन प्रत्यय दो तीन एक वर्ण के भी हो सकते हैं। अगली बात कि उपसर्ग के जुड़ने से शब्द के अर्थ में परिवर्तन हो जाता है और उसका जो मूल स्वरूप है वह नहीं बना रहता, लेकिन प्रत्यय का प्रयोग करने से मूल शब्द के अर्थ में परिवर्तन के साथ साथ उसका मूल अर्थ जो है वो वास्तविक तौर पर वही का वही बना रहता है, लेकिन उपसर्ग का प्रयोग करते से ही उसके जो प्रयोग हैं वो बदल जाते हैं, ठीक है। अब आते हैं अगले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन नंबर का ख, एक प्रत्यय शब्द दिया है जिससे संबंधित आपको प्रयोग करके उसको लिखना है। अब दिया है यहाँ पर पत्रकारिता से संबंधित कि उदंत मार्तंड के संपादक का नाम लिखिए। महावीर प्रसाद द्विवेदी ने हिंदी के किस प्रसिद्ध पत्रिका में संपादन का काम किया है, इसके बारे में आपको पत्रकारिता जो मेंशन किया गया 2018 के प्रश्न पत्र में, पत्रकारिता से संबंधित दो नंबर के प्रश्न आपसे पूछे गए थे, क्योंकि ये नवीन पाठ्यक्रम था इसलिए यहाँ पर केवल दो अंक का प्रश्न पूछा गया था। लेकिन 2019 के परीक्षा पत्र में यदि देखते हैं तो इसके संख्या जो है वह बढ़ा दी गई थी, पाँच अंक का इससे संबंधित प्रश्न जो है वो पूछा गया था। इसके बाद वर्तनी शुद्धिकरण दिया है, इसके बाद वाक्य शुद्धिकरण दिया है, जो हमेशा 2012 से अपना स्थान दो, तीन, चार नंबर का बनाकर चलता आ रहा है। मुहावरा और लोकोक्ति से संबंधित, तो मुहावरे का वाक्य प्रयोग और लोकोक्ति का अर्थ स्पष्टीकरण यहाँ पर दिया गया। हिंदी साहित्य से संबंधित अब देखिए, जहाँ पर काल विभाजन था, जहाँ पर नामकरण से संबंधित प्रश्न थे, अब यहाँ पर अलग प्रकार का कि आदिकालीन हिंदी साहित्य के तीन रचनाकार के नाम और उनके लेखक का नाम लिखिए और उनकी रचनाएं लिखिए। इसके बाद सगुण भक्ति धारा के प्रमुख कवि और उनकी एक एक रचना का नाम लिखिए। तो हिंदी साहित्य से जहाँ केवल दो से तीन नंबर के प्रश्न पूछे जाते थे, अब यहाँ छः नंबर का प्रश्न जो है वो पूछा गया है। छत्तीसगढ़ के साहित्यकार जिससे संबंधित चार से पाँच नंबर के प्रश्न पूछे जाते थे, यहाँ अब उसका प्रश्न जो है तीन नंबर का पूछा गया है। इसके बाद शुरू होती है छत्तीसगढ़ी भाषा के उसी साहित्यकार से दूसरा पक्ष। यहाँ पर देखिए छत्तीसगढ़ के रचनाएं लिख दी गई है जिसके रचनाकार का नाम लिखना है। इसका दूसरा पक्ष क्या कहता है कि हिंद छत्तीसगढ़ी भाषा में रचनाकार का नाम दे दिया है, उनसे संबंधित प्रश्न पूछे गए हैं कि बिहारी लाल साहू की एक कहानी का नाम लिखो, बंशीधर पांडे के प्रथम उपन्यास का नाम लिखिए, ऐसा प्रश्न दिया है। इसके बाद दिया है संक्षेपण। संक्षेपण में हमेशा आपका छः नंबर का स्थान रहा है, जहां एक नंबर शीर्षक में और पाँच नंबर जो है वो आपके संक्षेपण में पाया जाता है। इसके बाद अब आता है आपका अनसीन पैसेज। अनसीन पैसेज में मैंने आपको बताया कि अनसीन पैसेज में पूरे अनुच्छेद में से हर एक पक्ष, अब देखिए यहाँ पर यहाँ पर क्या दिया है आपका, जबकि संस्कृति आंतरिक गुच्छों का दर्पण है, अंडरलाइन कर लिया। अब इससे संबंधित प्रश्न देखिए, संस्कृति हम स्वयं हैं से क्या अभिप्राय है, सभ्यता के परिचायक कौन कौन है, सभ्यता के नज़दीक क्या, और रेखांकित अंश को सार गर्भित व्याख्या कीजिए। और ये है आपका कितने नंबर का, ये आपका संक्षेप, आपका अपठित गद्यांश है आपका छः नंबर का। इसके बाद देखिए अधिसूचना से क्या आशय है और आपके अधिसूचना का प्रारूप तैयार कीजिए, जिसमें विषय दे दिया है कि छत्तीसगढ़ सरकार में कार्यरत एक आईएएस अधिकारी को भारत सरकार के कृषि मंत्रालय में अवर सचिव के रूप में नियुक्त किया गया हो।
इसमें मेंशन भी कर रहा है कि अपना नाम, पता, अनुक्रमांक, शहर कुछ भी मेंशन नहीं करेंगे। अब इसमें देखा जाए तो अधिसूचना से क्या आशय है कहकर इसके अंक जो है वो पाँच नंबर का आवेदन में है और आपका तीन नंबर यहाँ पर है, तो आठ नंबर का यहाँ से प्रश्न हो गया। दूसरा, प्रतिवेदन किसे कहते हैं, इसकी कोई तीन प्रमुख विशेषता लिखिए कहकर तीन नंबर का प्रतिवेदन से प्रश्न पूछ लिया और महाविद्यालय के वार्षिक उत्सव का प्रतिवेदन प्रस्तुत कीजिए बोलकर पाँच नंबर का यहाँ, यानी कि आठ नंबर इधर और आठ नंबर इधर, ऐसा कह के जो पत्र लेखन से केवल पाँच नंबर के प्रश्न पूछे जाते थे, पत्र लेखन से जो केवल छः नंबर के प्रश्न पूछे जाते थे, अब यहाँ सोलह नंबर के पत्राचार से पत्र जो है वो प्रश्न जो है वो पूछे गए हैं। अब आते हैं हम अनुवाद लेखन में। हिंदी में अनुवाद कीजिए कहकर अंग्रेजी के पैराग्राफ जो पाँच नंबर का है इसका हिंदी में और नीचे अंग्रेजी में अनुवाद कीजिए बोलकर पांच जो आपके लाइन है उसका हिंदी से अंग्रेजी में अनुवाद करना है, तो दस नंबर का आपका अनुवाद से प्रश्न जो है वो पूछा जाता है। और इस तरह देखा जाए तो प्रश्न पत्र में जो प्रश्न पूछे जा रहे हैं इसका दायरा बढ़ा है, इसकी सीमा बढ़ी है और इससे प्रश्न में है पूरी तरह से अंक हैं। तो ध्यान से समझने वाली बात है कि इसमें किस तरह के अंक जो है वो प्राप्त किए जाएंगे। तो दो हज़ार इक्कीस के प्रश्न पत्र को देखते हैं कि किस प्रकार के प्रश्न थे वो पूछे गए थे और उससे संबंधित जवाब हमें कहाँ लिखने होंगे। अब देखा जाए सन दो हज़ार बीस में जो प्रश्न पत्र आया था, दो हज़ार बीस में जो परीक्षा हुई थी उसके अंतर्गत यहाँ पर जो पहला प्रश्न हुआ करता था भाषा बोध से, उससे संबंधित प्रश्नों को देखिए तो यहाँ पर शब्द और वाक्य के बारे में संक्षेप में लिखने के लिए कहा गया है और हिंदी भाषा की लिपि का नाम और तालव्य वर्ण यानी भाषा बोध के अंतर्गत प्रश्नों का दायरा जो है वो बढ़ाया गया और कहीं ना कहीं इसे चार अंक का दे दिया गया। अब पर्यायवाची की बात की जाए तो पर्यायवाची में यहाँ पर दो दो पर्यायवाची चार प्रकार का दिया है। विलोम शब्द दिए गए हैं, समोच्चार शब्द का अर्थभेद और वर्तनी शुद्धिकरण से प्रश्न जो है पूछा गया। साथ ही तत्सम रूप और तद्भव रूप अपना स्थान बनाकर चल रहा है। वन वर्ड आंसर जो है आपके पूछे गए, यहाँ चार ऑप्शन है। समास विग्रह करते हुए समास के नाम लिखने की बात कही गई है। अब संधि और समास के दो अंतर आपसे पूछे गए हैं। यहाँ पर सीधी सी सीधी बात, अब पत्रकारिता से संबंधित प्रश्न है कि हिंदी प्रदीप के संपादक बताइए, भारतेंदु युग में स्त्रियों के लिए संपादित पत्रिका का नाम क्या था, हिंदी के दो राष्ट्रीय स्तर के समाचार पत्र के नाम क्या थे, आलोचना पत्रिका कहाँ से प्रकाशित हो रही थी। यानी कि जहां दो हज़ार अठारह में केवल दो अंक का पत्रकारिता से प्रश्न पूछा गया था, यहां अब चार प्रश्न जो है वो पत्रकारिता से आपसे पूछे गए थे। इसके बाद उपसर्ग की परिभाषा, उपसर्ग से दो दो शब्द बनाने के लिए प्रश्न आपसे पूछा गया, प्रत्यय से शब्द बनाना, और जिस तरह दो हज़ार अठारह में उपसर्ग को मूल शब्द से अलग करने बोला था, 2020 में प्रत्यय शब्द को मूल शब्द से अलग करने के लिए कहा गया। इसके बाद हिंदी साहित्य के इतिहास के मध्यकाल को कितने भाग में बांटा गया, केवल एक प्रश्न हिंदी साहित्य का काल विभाजन से पूछा गया। वाक्य शुद्धिकरण और लोकोक्तियों का अर्थ स्पष्टीकरण के बाद में मुहावरा और कहावत में अब अंतर स्पष्ट करने की बात यहाँ पर पूछी गई है। रामचंद्र शुक्ल के अनुसार हिंदी साहित्य के इतिहास को कितने भाग में बांटा गया, शुक्ल द्वारा विभाजित हिंदी साहित्य के इतिहास के नाम और उसके युग विभाजन का उल्लेख करना है। ऐसा प्रश्न आपको तीन तीन अंक के अब यहाँ हिंदी साहित्य से पूछा गया था। एक ही पक्ष से अलग अलग प्रकार के प्रश्न पूछे गए। छत्तीसगढ़ रचनाकार जो है उनकी रचनाएं दी है, इसके रचनाकारों के नाम और छत्तीसगढ़ के साहित्यकार और उनकी रचनाओं के नाम, ये दो पक्ष यहाँ पर आपको पहले की तरह ही पूछे गए हैं। अब यहाँ देखिए आपके आपके जो सारांश लेखन है यानी कि संक्षेपण, उसमें एक तिहाई शब्दों में लिखकर पाँच से छः नंबर का ये आपका बना हुआ है। अब अपठित गद्यांश के आधार पर, अब अपठित गद्यांश में प्रश्न थोड़ा सा अलग है। यहाँ पर आपके अपठित गद्यांश से यहाँ प्रश्न दिया है आदिम मानव के पास जीवन के साधन क्या थे, या इससे संबंधित प्रश्न पंचवटी किसे कहते हैं, बाढ़ नियंत्रण में क्या सहायता मिली, वृक्ष के उत्पाद के कौन कौन से प्रभाव हैं, ये आपके अनुच्छेद में से ढूंढ कर आपको लिखना है। इसके बाद देखिए तो यहाँ पर पत्रकारिता से आपको अल पत्राचार से आपको अलग प्रकार के प्रश्न, अर्धशासकीय पत्र किसे कहते हैं, तीन विशेषता लिखिए तीन नंबर का, एक प्रारूप प्रस्तुत कीजिए कह रहा है पाँच नंबर का, यानी कि आठ नंबर का इसका पहला पक्ष। इसका दूसरा पक्ष टिप्पणी किसे कहते हैं, तीन विशेषताएं का उल्लेख कीजिए तीन नंबर का, और परिपत्र की परिभाषा लिखकर इसका प्रारूप पाँच नंबर का, यानी कि पत्रकार जो आपके पत्राचार है इससे आठ आठ नंबर के चार प्रश्न, यानी कि आपके जो पाँच और तीन, पाँच और तीन करके सोलह नंबर के दो पक्ष में पत्राचार जो है वो सोलह अंक का पूछा जाने लगा है। हिंदी में अनुवाद करने के लिए और अंग्रेजी से आपका हिंदी और हिंदी से अंग्रेजी अनुवाद दस नंबर का आपको प्रश्न जो है वो पूछा जा रहा है। और इस आधार पर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा स्कोर आप कर सकते हैं व्याकरण के पक्ष में, जहां बिना किसी गलती के यदि व्याकरणिक पक्ष में सटीक जवाब लिखा जाए तो पूरे गणित की तरह आपको वहां पर अंक प्राप्त होते हैं। अब अगर हम चर्चा करें 2021 के प्रश्न पत्र की, तो थोड़ा सा आंसर कॉपी के साथ में उसे समझने का प्रयास करते हैं। अब यहाँ देखते हैं सन 2021 में किस प्रकार के प्रश्न आपसे पूछे गए थे। सन 2021 में जब आपकी हिंदी की परीक्षा प्रश्न पत्र प्रश्नों को देखा गया तो यहाँ विशेष प्रकार के प्रश्न जो है पूछे गए थे। यहाँ पर जो पहला प्रश्न जो आपका पूछा जा रहा था भाषा बोध से, उसी भाषा बोध में देखिए कि देशज और अनुकरणात्मक वाचक शब्दों में अंतर स्पष्ट करते हुए एक एक उदाहरण लिखिए। अब पूछा है वर्ण संयोजन और वर्ण में अंतर स्पष्ट कीजिए। विकारी और अविकारी का वो पक्ष जिसे हम cgpsc की प्रारंभिक परीक्षा में पूछते हैं, तो प्रेरणार्थक धातु और नाम धातु से क्या आशय है, अव्यय किसे कहा जाता है, समासिक अधिकरण शब्द किसे कहते हैं और रीतिवाचक क्रिया विशेषण उपवाक्य को परिभाषित कीजिए। ऐसा भाषा बोध से प्रश्न जो है वो पूछा गया है। यहाँ पर डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस पूछे गए हैं। ध्यान रखिएगा, दो नंबर का यदि प्रश्न पूछा जा रहा है, जैसे कि मान लीजिए कह रहा है कि देशज और अनुकरणवाचक शब्दों में अंतर स्पष्ट करते हुए एक एक उदाहरण लिखिए, तो स्थानीय बोलचाल की भाषा वाले वे शब्द जिसमें लोक भाषा के शब्दों का प्रयोग हो देशज कहलाते हैं, लोटा, डिबिया ये कहकर। अनुकरणवाचक कहता है तो किसी आवाज़ या ध्वनि की नकल पर बनने वाले शब्द को अनुकरणवाचक शब्द कहते हैं। गड़गड़ भट भट अगर ऐसा लिखते हैं तो पूरे दो अंक आपको प्रदान किए जाएंगे। प्रेरणार्थक धातु और नाम धातु कह रहा है तो सबसे पहले समझने वाले बात धातु क्रिया शब्द को कही जाती है। यहाँ पर आपका आपका पॉजिटिव वर्ब और यहाँ आपका आपका नॉमिनेटिव वर्ब यानी कि आपकी प्रेरणार्थक क्रिया और नाम धातु क्रिया को आशय स्पष्ट करें। जहां कर्ता किसी कार्य को स्वयं न करके दूसरे को कार्य हेतु करता है, प्रेरित करता है, प्रेरणार्थक क्रिया कहलाती है। मोहन माँ से भोजन पकवाता है। संज्ञा सर्वनाम विशेषण के शब्द को लेकर अगर उसे क्रिया का रूप दिया जाता है तो नाम धातु क्रिया कहते हैं। जैसे कि हथियाना, सठियाना, ये इसके उदाहरण जो है प्रस्तुत किए गए। इसके बाद अगर हम प्रश्न को और आगे बढ़ाकर देखते हैं तो आगे प्रश्न जो है वो आपको और पूछ रहा है। जैसे निम्नलिखित शब्दों का एक एक पर्यायवाची शब्द लिखिए कहता है। निम्नलिखित शब्दों का एक एक पर्यायवाची शब्द लिखिए कहता है। चक्षु, अरविंद, वसुधा, उपालम। अब देखिए आंख का पर्यायवाची ना पूछकर यहाँ चक्षु पूछा है, कमल का पर्यायवाची न कहकर अरविंद कहा है। इसी प्रकार देखा जाए तो यहाँ पर आपके पर्यायवाची में शब्दों को घुमाने का प्रयास जो है वो किया है। विलोम शब्द पूछे हैं, विलोम शब्द के बाद में वन वर्ड सब्सटीट्यूट पूछा है, जिसका कोई शत्रु न जन्मा हो अजात शत्रु, छाती के बल पर गमन करता है तो उरग कहते हैं, जो पृथ्वी के गर्भ का हाल जानता है भूगर्भवेत्ता कहलाता है, मुक्ति की इच्छा रखने वाला मुमुक्षु कहलाता है। इस तरह के प्रश्न आपसे पूछे गए हैं। इसके बाद तद्भव रूप लिखना है। ये तत्सम शब्द है जिसका तद्भव, और मैं बार बार बता दूं इसके बगल में कभी भी जवाब लिखने की कोशिश मत कीजिएगा। इसका जवाब हमेशा हमारे द्वारा इसके बगल में नहीं बल्कि दिए गए जगह के स्थान पर ही लिखा जाना ज़रूरी है। इसके बाद समासिक शब्द से यहाँ आपको परिभाषा पूछ ली गई कि अव्ययी भाव समास को परिभाषित करते हुए दो उदाहरण दीजिए। जिस समास का पहला शब्द अव्यय प्रधान हो उसे अव्ययी भाव समास कहा जाता है। यथाशक्ति यथा विधि, अगर इतना ही मेंशन कर दिया तो आपके दो अंक जो है वो निर्धारित है। इसका दूसरा पक्ष निम्नलिखित समासिक पदों का समास विग्रह कर समास का नाम लिखिए कहता है, तो यहाँ पर से चीज़ों को मेंशन करना जरूरी होगा। संधि विच्छेद बस करना है। अधिधन अयन अध्ययन, शवधन अक से शावक, उतधन शिष्ट से उत्शिष्ट, मधुधन आचार्य से मध्वाचार्य होगा, ठीक है। और इस प्रकार आपके विराम चिन्ह, हिंदी में कितने विराम चिन्ह हैं जिसके प्रयोग किए जाते हैं, तो हिंदी में प्रयुक्त विराम चिन्ह जितने भी हैं, पूर्ण विराम, अल्प विराम, अर्ध विराम, कोष्ठक, तुल्यता सूचक, लाघव सूचक, हंस पद चिन्ह, सभी विराम चिन्हों का नाम लिखकर। अब ये कितने अंक का था, ये था हमारे लिए दो अंक का। इसलिए हिंदी में प्रयुक्त विराम चिन्हों में से यदि किसी आप चार को भी लिख देते हैं तो आधे आधे अंक उसमें आपको दिए जाएंगे। निम्नलिखित उपसर्ग के दो दो शब्द की रचना कीजिए कहता है। तद्धित प्रत्यय किसे कहते हैं और आस और पन प्रत्यय से एक एक शब्द निर्माण कीजिए। अब तद्धित यानी कि संज्ञा सर्वनाम विशेषण के शब्दों में जो प्रत्यय जोड़े जाते हैं उसे तद्धित कहा जाता है। और आस और पन प्रत्यय तो मिठास, खटास, कयास कहता है। इसी प्रकार अपनापन कहता है, लड़कपन कहता है, ऐसे शब्द का निर्माण करना है। वर्तनी शुद्धिकरण दिया है, वर्तनी शुद्धिकरण के बाद में वाक्य शुद्धि, मुहावरे का अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग करने। अब यहाँ पर जो वाक्य शुद्धिकरण था उसका दूसरा पक्ष बना दिया है कि पदबंध और उपवाक्य में क्या अंतर होता है। अंतर को सौ शब्दों में उदाहरण स्पष्टीकरण के साथ में लिखिए। और कितने नंबर का है, पाँच नंबर का है। तो आपको ध्यान रखने वाली बात है कि पदबंध और उपवाक्य में अंतर यदि कहते हैं तो दो नंबर का अंतर हो गया और आपके इस अंतर को सौ शब्दों में लिखना है तो पदबंध और उपवाक्य क्या होते हैं पहले आप ये मेंशन करेंगे, उसके बाद में उसके अंतर को स्पष्ट करेंगे। और पाँच नंबर का यह प्रश्न है कि पदबंध जहाँ पर शब्द पदों को व्याकरणिक नियमों से बांधा जाता है उसे पदबंध कहा जाता है। वाक्य की छोटी इकाइयों में से शब्द पदों के प्रयोग से वाक्य का छोटा अंश जो है वह उपवाक्य कहलाता है। इसमें अंतर स्पष्ट कैसे करेंगे कि पदबंध जो है वह शब्द पदों का एक व्याकरणिक बंधन होता है। पदबंध जो है वह शब्द पदों का एक व्याकरणिक बंधन होता है और वाक्य की छोटी इकाई उपवाक्य होती है। जब वाक्य का प्रयोग सब किसी लेख को लिखने के लिए किया जाता है तो शब्द पदों को बांधकर उपवाक्यों से होते हुए उसका प्रयोग जो है वो पूर्णता की ओर प्रभावित होता है। इस तरह पूरा स्पष्टीकरण आपको करना है।
भारतेंदु युगीन पत्रकारिता विषय पर 100 शब्द में अपने विचार व्यक्त करना है। तो भारतेंदु युग में जब पत्रकारिता की शुरुआत हुई थी, इस समय किस प्रकार की भावनात्मक, किस प्रकार की राजनैतिक, धार्मिक हर एक पक्ष को पत्रकारिता में स्थान दिया गया था, उसी प्रकार उस विषय पर 100 शब्द में अपने विचार हैं। छत्तीसगढ़ के साहित्यकारों में केवल 3 साहित्यकार की रचनाओं को पूछा गया था। इसके बाद देखा जाए तो रीतिकाल के नामकरण पर 100 शब्द में सार्थक टिप्पणी लिखिए। अब देखिए प्रश्न का दायरा, हिंदी साहित्य के काल विभाजन और नामकरण से अब प्रश्न पूरी तरह से अपना स्थान जो है वो बदलने लगे हैं, इसलिए यहाँ रीतिकाल के नामकरण पर 100 शब्द में लिखना है। निर्गुण धारा के 3 कवि, इसके बाद आपका अपठित गद्यांश हो गया और इसके बाद में देखा जाए तो अपठित गद्यांश और संक्षेपण के बाद में हम ये पाते हैं यहाँ फिर से आपको अनुवाद लेखन जो है वो देखने को मिलता है। पत्रकारिता में कार्यालय पत्र, कार्यालय आदेश जो है दो प्रकार का प्रश्न यहाँ फिर 8 नंबर का पूछा गया। इसके बाद फिर से यहाँ पर ज्ञापन से संबंधित और ज्ञापन प्रस्तुत करने यानी 8-8 नंबर के यहाँ प्रश्न हो गए। और अंग्रेजी भाषा में यहाँ पर आपके अब प्रशासनिक शब्द दे दिया गया। ध्यान से समझने वाली बात है कि हर चीज़ मेंशन कर दी जाए यह जरूरी नहीं है। अनुवाद लेखन अगर आपको दिया गया था, उस अनुवाद लेखन के मद्देनज़र यहाँ पर कुछ अंग्रेजी में अनुवाद करने दिया है जिसमें प्रशासनिक शब्द हिंदी के हैं और इस हिंदी के प्रशासनिक शब्द को आपको अंग्रेजी भाषा में अनुवाद करना है। कुल नाम का मतलब होता है आपका सरनेम, ठीक है, और कार्यालय ज्ञापन को हम मेमोरेंडम के नाम से पुकारते हैं। इसी प्रकार आपको यहाँ पर चीज़ों को मेंशन करना था। इसके बाद अंग्रेजी भाषा में दिया हुआ पैराग्राफ को हिंदी भाषा में आपको अनुवाद करना था। और इस तरह cgpsc मुख्य परीक्षा के अंतर्गत 100 नंबर की हिंदी में ध्यान रखने वाली बात है, तो ये चीज़ समझने वाली बात है कि कैसे तैयारी रखना है। 100 नंबर की हिंदी में बेटा मैं बार बार बता रही हूँ, 60 और 40 का मान के चलिएगा, कभी-कभी 50 और 50 का न अंक मान के चलिएगा, क्योंकि इसके दो पक्ष हैं। इसके दो पक्षों में एक पक्ष है हमारा व्याकरण का और दूसरा पक्ष है हमारा साहित्य का। व्याकरण जो है पूरी तरह गणित के अनुसार आपको अंक प्रदान करता है और साहित्य जो है वह व्याख्यात्मक रूप में है जो अपने प्रश्न को पूछता है। और इस तरह cgpsc मुख्य परीक्षा के अंतर्गत पाठ्यक्रम में परिवर्तन के बाद में नए रूपों को लेकर यहाँ बहुत विस्तृत तरीके से प्रश्न जो है पूछे गए, जिसमें आप याद करने की बात करेंगे तो ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर आपको शब्द विचार याद करने हैं, मुहावरा लोकोक्ति याद करना है, लेकिन व्याकरणिक पक्ष में यदि देखा जाए वर्णमाला जो आपकी प्रैक्टिस है, साथ ही आपके संक्षेपण, अपठित गद्यांश, पत्राचार, पत्रकारिता सब आपकी प्रैक्टिस पर निर्भर करता है। प्रतिदिन हिंदी भाषा का शुद्ध उच्चारण कीजिए, प्रतिदिन कम से कम आधा घंटा लिखने का प्रयास कीजिए और लेखन और वर्तनी को सुधारने का सबसे बड़ा एक माध्यम होता है जब आप उसे लिखित अवस्था में जानने का प्रयास करते हैं। और इसी मुख्य परीक्षा के पहले भाग में हिंदी जो 100 अंक की हो गई है, जहां 55 से 60 नंबर के प्रश्न आपके केवल व्याकरण से पूछे जाते हैं, जो सबसे ज़्यादा अंक आपको प्रदान करता है। साहित्यिक खंड आपकी प्रैक्टिस पर निर्भर करता है, जो 40 से 45 कभी 50 अंक के हो सकते हैं। तो ख्याल रखिएगा कि इसका तीसरा अंक है हमारा छत्तीसगढ़ी भाषा। तो हिंदी भाषा को मैंने बहुत डिटेल में जाकर आपको चीज़ों को बतलाया है। अब छत्तीसगढ़ी भाषा से प्रश्न कैसे पूछे जाते हैं और उसको लिखने का तरीका क्या होता है, इसकी चर्चा हम छत्तीसगढ़ी भाषा के इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। तब तक यूं ही मेरे साथ बने रहें, पढ़ते रहें, स्वस्थ रहें। मेरे सभी बच्चों को मेरे साथ बने रहने के लिए thank you so much, love you and God bless you to all my बच्चा।